हेलो दोस्तों, मेरा नाम है दीपांशु कुशवाहा और मैं agriculture & GK के ऑफिशियल प्लेटफॉर्म पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। आज हम लोग बात करने वाले हैं chhattisgarh raeo, यानी कि जो आपका रूरल एग्रीकल्चर एक्सटेंशन ऑफिसर होता है उसका जो आपका पेपर होता है व्यापम बोर्ड के द्वारा, तो उसके 2017 के पेपर के पूरी आंसर की के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं, एक अच्छा खासा एनालिसिस करने वाले हैं। यहाँ पर आपके 2017 में 150 क्वेश्चन पूछे गए थे और ये जो आपका पेपर होता है ये बाइलिंगुअल पेपर होता है, ठीक है, दोनों भाषाओं में ये आपका पेपर पूछा जाता है। जिस भाषा को आप प्रेफर कर सकते हैं उस लैंग्वेज में आप पेपर को दे सकते हैं। इस पेपर को सॉल्व करने से पहले आप सभी के लिए एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है। यदि आप लोग प्रिपरेशन कर रहे हैं CG VYAPAM rural agriculture extension officer की, यानी कि सीजी मतलब Chhattisgarh rural agriculture extension officer की, तो आप सभी के लिए हमारा प्लेटफॉर्म agriculture & GK लेकर के आया है बहुत ही शानदार कोर्स, जिस कोर्स में आप सभी को मिलने वाले हैं 200 प्लस वीडियो क्लासेस और आपको ऑनलाइन स्टडी मटेरियल प्रोवाइड कराया जाएगा, जो कि होगा आपके एग्जाम के पैटर्न के आधार पर। किसके आधार पर? एग्जाम के पैटर्न के आधार पर। जो आपका syllabus होगा बस उसी आधार पर आपको मैटर प्रोवाइड कराया जाएगा। यहां पर आपको 20 प्लस टेस्ट सीरीज मिलेंगी आपके एग्जाम और syllabus के पैटर्न के आधार पर आपको mock test, test series provide कराई जाएंगी और जो आपके प्रीवियस ईयर के पेपर्स होंगे विथ सॉल्यूशन आपको प्रोवाइड कराए जाएंगे और guidance and doubt discussion session. यदि आपको कोई भी प्रकार की कोई कंफ्यूजन होती है, कोई भी आपका डाउट होता है, तो हमारी टीम के द्वारा आपको उसका फुल सॉल्यूशन प्रोवाइड कराया जाएगा, ठीक है। इसकी जो फीस है वो मात्र आपकी नौ सौ निन्यानवे रुपीस रखी गई है आपको, यानी कि आसानी से आप लोग इसे परचेस कर सकते हैं। बिल्कुल बिल्कुल आपकी, या समझ लीजिए कि बिल्कुल थोड़ी सी फीस है, नौ सौ निन्यानवे रुपए फीस रखी गई है। यदि आप भी अपने सिलेक्शन को इंश्योर करना चाहते हैं, यदि आप भी इस पेपर को क्रैक करना चाहते हैं तो अभी परचेज कीजिए। परचेज करने की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहां से आप लोग इसे परचेज कर सकते हैं। और जो हमारा official application agriculture & GK है वहां पर जाकर के भी आप लोग इसे परचेज कर सकते हैं और साथ ही साथ जो हमारी वेबसाइट agriculturegk.in है वहां पर जाकर इसे लॉगिन कर सकते हैं, ठीक है। इससे रिलेटेड यदि आपको कोई क्वेरी होती है, कोई डाउट होता है, तो आप हमसे हमारे ऑफिशियल नंबर पर कांटेक्ट करके पूछ सकते हैं, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं हमारे आज के इस पेपर को। देखिए पेपर में आपके टोटल 150 क्वेश्चन पूछे गए थे। क्वेश्चन बहुत ज्यादा टफ नहीं होते हैं, कह सकते हैं क्वेश्चन बहुत ज्यादा टफ नहीं होते, एकदम सिंपल से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जैसा कि आपको यहाँ पर दिख रहा होगा। देखिए क्वेश्चन क्या पूछा गया था। क्वेश्चन पूछा गया Indian Council of Agriculture Agricultural Research was established in the year. बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन पूछा गया था। सभी को गुड मॉर्निंग, सभी को वेरी गुड मॉर्निंग, जितने भी लोग जुड़े हैं सभी को वेरी गुड मॉर्निंग। ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर करें, ज्यादा से ज्यादा लोगों तक वीडियो को पहुंचाएं, ताकि इस पेपर को सॉल्व करने में एक अच्छा खासा आनंद हमें भी आए और आपको भी आए। एकदम मजे के साथ बैठते हैं, बढ़िया से पेपर को सॉल्व करते हैं। ज्यादा से ज्यादा लोगों तक प्लीज एक बार सेशन को पहुंचा दें, फिर एक आनंद आने वाला है इस पेपर को सॉल्व करने में। देखिएगा क्या बताया गया, क्वेश्चन बताया गया कि Indian Council of Agricultural Research was established in the year. देखिए आईसीआर की स्थापना पूछी गई है कि आईसीआर की स्थापना किस वर्ष में हुई। आईसीआर के बारे में आप सभी लोग जानते होंगे, और एक आपका आईएआरआई होता है, ठीक है। दोनों ज्यादातर जो कंफ्यूजन होती है वो कहां पर होती है, आईसीआर की स्थापना और आईआरआई की स्थापना में कंफ्यूजन कहां पर होती है कि देखिए आईआरआई की स्थापना हुई थी आपकी 1905 में और आईसीआर की स्थापना हुई थी आपकी उन्नीस सौ उनतीस में, ठीक है। अब देखिए आईएआरआई, ए मतलब पहले आया, पहले आया मतलब 1905 पहले आया, ठीक है। आई सी, आई तो उसमें भी आई इसमें भी है, लेकिन सी जो है वो बाद में आया। अल्फाबेट के हिसाब से ए पहले आता है, सी बाद में आता है, इसलिए ए की स्थापना पहले हुई, मतलब आई ए आर आई की स्थापना पहले हुई। कब हुई? 1905 में। और आई सी मतलब बाद में आता है, तो ये इसकी स्थापना कब हुई? बाद में हुई। अब बाद कब है? 1905 और उन्नीस सौ उनतीस, यानी कि आईसीआरआई की आईसीआर की स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ उनतीस में। हालांकि देखो स्टूडेंट क्या होता है कि यहां पर क्वेश्चंस को इसकी स्थापना वर्ष याद तो कर लेते हैं कि 1905 और उन्नीस सौ उनतीस, लेकिन जब पेपर देने जाते हैं वहां पर लोड इतना होता है, वो उस चीज को भूल जाते हैं कि आईसीआर की स्थापना कब हुई थी या आईआरआई की स्थापना कब हुई थी, 1905 में या उन्नीस सौ उनतीस में, थोड़ा सा डिसबैलेंस होने लगता है, ठीक है। तो ऐसे आपको याद रखना है, ए मतलब पहले यानी कि 1905, सी मतलब बाद यानी कि उन्नीस सौ उनतीस। क्लियर है? इतनी बात क्लियर है? तो यहां पर आपका राइट आंसर क्या होगा? Option B is the right answer. क्या होगा? Option B is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। क्वेश्चन पूछा गया Indian father of green revolution is known as. देखिए अभी अभी क्वेश्चन यहां पर क्या पूछा गया कि जो आपके इंडियन फादर हैं किसके, ग्रीन रिवॉल्यूशन के। अब ग्रीन रिवॉल्यूशन के जो फादर हैं सभी लोग कमेंट सेक्शन में बताइएगा इसका राइट आंसर क्या होगा। बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन यहां पर पूछा गया है, इसका राइट आंसर क्या होगा सभी लोग कमेंट सेक्शन में टाइप कीजिएगा। देखिए Indian father of green revolution is known as doctor G S Khush या फिर नॉर्मन ई बोरलाग या फिर आपके डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन या फिर आपके डॉक्टर बी पी पाल। देखिए जी एस खुश जो थे ये ये आपके एक राइस ब्रीडर थे, कह सकते हैं ये आपके एक प्लांट ब्रीडर थे जिन्होंने राइस पर एक अच्छी खासी ब्रीडिंग करवाई थी, एक बढ़िया सा प्रोग्राम चलाया था और कह सकते हैं कि ये आपके एग्रोनॉमी क्षेत्र में भी इनका बहुत अच्छा योगदान माना जाता है। ठीक है, यदि पूछता इंडियन ग्रीन रिवॉल्यूशन के फादर इन वर्ल्ड तो आपके डॉक्टर एन ई बोरलाग यानी कि कह सकते हैं नॉर्मन अर्नेस्ट बोरलाग इनका पूरा नाम होता है। डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन आप सभी को पता है अभी लगभग दो से तीन दिन पहले वो हमारे बीच नहीं रहे। डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन एक हमारे देश के बहुत बड़े वैज्ञानिक, एक ग्रेट साइंटिस्ट के रूप में हम लोग उन्हें जानते थे, उन्हीं को फादर ऑफ ग्रीन रिवॉल्यूशन कहा जाता है। अट्ठानवे वर्ष की उम्र में उनका देहावसान हो गया या कह सकते हैं देहांत हो गया, वो हमारे बीच में नहीं रहे। ठीक है, तो डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन कह सकते हैं कि इनको जो है आपका ग्रीन रिवॉल्यूशन के फादर ऑफ इंडिया कहे जाते हैं। डॉक्टर बीपी पाल की यदि हम लोग बात करते हैं तो जो आपके डॉक्टर बीपी पाल हैं ये आपके आईसीआर के फर्स्ट डायरेक्टर जनरल थे। क्या थे? आईसीआर के फर्स्ट डायरेक्टर जनरल कौन? डॉक्टर बीपी पाल। तो यहां पर आपका राइट आंसर क्या होगा? डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन। दूसरे का आपका सी क्वेश्चन जो सी है वो आपका राइट आंसर होगा, यानी कि option C is the right answer. अगला क्वेश्चन पूछा गया, the headquarters of International Rice Research Institute is located at. देखिए International Rice Research Institute, international पूछा गया है, इरी की बात की गई है यहाँ पर। इंटरनेशनल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ पर स्थित है? सभी लोग कमेंट सेक्शन में टाइप कीजिएगा। जितने भी लोग जुड़े हैं प्लीज एक बार सेशन को थोड़ा सा शेयर कर दें, मजा आने वाला है एकदम से, बहुत बढ़िया से पेपर को एकदम झकास तरीके से करेंगे। देखिए headquarter of International Rice Research Institute is located कहां पर स्थित है? रोम इटली। देखिए रोम इटली में आपका एफ ए ओ स्थित है। क्या? फूड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन क्या स्थित है? रोम इटली में स्थित है। लॉस बानोस फिलीपींस की यदि हम लोग बात करते हैं तो यहां पर आपका इरी यानी कि जो आपका इंटरनेशनल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट जो स्थित है वो कहां पर स्थित है? लॉस बानोस फिलीपाइंस में स्थित है। कहां पर? फिलीपींस में स्थित है। ठीक है, क्लियर है। रोम, देखिए शुभम त्यागी जी रोम बता रहे हैं, रोम में आपका एफ ए ओ स्थित है। क्या है? एफ ए ओ स्थित है। तो यहां पर आपका राइट आंसर क्या होगा? Option B is the right answer, Los Banos Philippines. ठीक है, हाँ, और ये जो मैक्सिको में शायद आपको याद होगा सिमिट जानते हैं, सिमिट ये आपका कहां पर स्थित है? मैक्सिको में स्थित है। ठीक है, क्लियर है, आगे बढ़ा जाए। देखिए अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया, अगला क्वेश्चन पूछा गया presently which of the following chemical fertilizer is not produced in India. India में वो प्रोड्यूस नहीं होता है।
and is being imported. क्या होता है? बीइंग इंपोर्टेड, यानी कि वो दूसरे देश से लाया जाता है। प्रेजेंट टाइम में इनमें से कौन सा ऐसा केमिकल फर्टिलाइजर है जो is not produced in India, India में प्रोड्यूस नहीं होता है, यानी कि इंडिया में उसका प्रोडक्शन नहीं होता है, और बीइंग इंपोर्टेड यानी कि वो हमारे देश में लाया जाता है, उसका आयात किया जाता है, हमारे देश में किसी दूसरे देश से लाया जाता है। ऑप्शन दिए गए triple super phosphate, ammonium sulphate, potassium sulphate या फिर आपका ऑल ऑफ these. तो इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा? जो पोटेशियम सल्फेट होता है इसका फॉर्मूला K2SO4, इसे हम लोग कह सकते हैं K2SO4। और जो अमोनियम सल्फेट होता है इसका फॉर्मूला क्या होता है? NH4 का whole twice into SO4। ये आपका अमोनियम सल्फेट का फॉर्मूला होता है। ट्रिपल सुपर फास्फेट आप लोग सभी जानते होंगे, ट्रिपल सुपर फॉस्फेट में क्या पाया जाता है? Triple super phosphate single double triple, सोलह प्रतिशत, सोलह दूनी बत्तीस, सोलह तिया तैंतीस, इस सोलह सोलह बत्तीस अड़तालीस, यहाँ पर कितना होता है? सोलह तिया अड़तालीस, यानी कि अड़तालीस परसेंट इसमें क्या पाया जाता है बताइएगा। जो आपका ट्रिपल सुपर फॉस्फेट होता है इसमें अड़तालीस परसेंट क्या पाया जाता है? सभी लोग कमेंट सेक्शन में आंसर करके बताइएगा कि जो आपका ट्रिपल सुपर फॉस्फेट होता है इसमें किस न्यूट्रिएंट की मात्रा पाई जाती है, कौन सा इसमें केमिकल फर्टिलाइजर पाया जाता है उसके बारे में बताइएगा। परसेंटेज हमने बता दिया अड़तालीस परसेंट पाया जाता है, ठीक है, क्लियर है। अच्छा आगे देखिएगा, आगे क्या बताया गया, अगला क्वेश्चन पूछा गया National Institute of Biotic Stress Management. देखिए बायोटिक स्ट्रेस का मतलब क्या होता है, देखिए क्वेश्चन को किसी भी प्रकार से एग्जाम एग्जामिनर घुमा सकता है। यहां पर वो वीड वीड स्ट्रेस कह सकता था। आपका बायोटिक स्ट्रेस में कई प्रकार के स्ट्रेसेस होते हैं, जैसे आपका डिजीज होता है, डिजीज रेसिस्टेंस हम लोग बनाते हैं, डिजीज होता है, इंसेक्ट आते हैं, जितने भी आपके लिविंग ऑर्गेनिज्म के द्वारा होने वाले कोई स्ट्रेसेस होते हैं प्लांट्स में, वो सभी बायोटिक स्ट्रेस के अंतर्गत आते हैं। किसके अंतर्गत आते हैं? स्ट्रेस के अंतर्गत आते हैं। P two O five बिल्कुल क्लियर है, ठीक है, हाँ, फॉस्फोरस पाया जाता है। National Institute of Biotic Stress Management was established at which place and in which year? किस प्लेस पर स्थित है, यानी कि कहां पर स्थित है और किस ईयर में ये इसका एस्टेब्लिशमेंट हुआ था। तो देखिएगा इसका जो राइट आंसर होगा, क्वेश्चन नंबर फाइव का जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा? बरौंदा रायपुर 2012 में एस्टेब्लिशमेंट हुआ था। क्या फिर इसको कह सकते हैं बरौंदा रायपुर एवं 2012 में क्या हुआ था इसका एस्टेब्लिशमेंट, यानी कि इसकी स्थापना की गई थी। क्या की गई थी? इसकी स्थापना की गई थी। और अगला देखिए, अगला क्वेश्चन पूछा गया कि who coined the term green revolution, जो आपका ग्रीन रिवॉल्यूशन है वह टर्म किसने दिया था, यह जो टर्म है ये किस वैज्ञानिक ने दिया था उसके बारे में पूछा गया है। तो देखिएगा जो आपका ग्रीन रिवॉल्यूशन टर्म है, देखिए एम एस स्वामीनाथन को जनक कहा जाता है, डॉक्टर एनी बोरलाग को भी इनके फादर कहा जाता है। यदि बात करते हैं विलियम एस गॉड, इनका पूरा नाम होता है विलियम एस गॉड, इन्होंने ग्रीन रिवॉल्यूशन के टर्म को क्वाइंड किया था या ग्रीन रिवॉल्यूशन के टर्म को दिया था। ठीक है, क्लियर है? हाँ जी, आगे बढ़ा जाए। हाँ देखिएगा, तो यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या होगा? जो आपका राइट आंसर होगा William S Gaud is the right answer. ठीक है, आगे देखिएगा, the impact of green revolution was largely noted in, सबसे ज्यादा जो प्रभाव है वो मुख्य रूप से किस फसल में, किन किन फसलों में देखा गया था? तो देखिए आपके ऑप्शंस बताए गए, राइस ओनली, सिर्फ राइस पर जो ग्रीन रिवॉल्यूशन है, कहने का मतलब ये है कि जो ग्रीन रिवॉल्यूशन आया था वो इसलिए आया था कि हम अपने यील्ड को बढ़ा सकें, यील्ड के प्रोडक्शन को बढ़ा सकें। ठीक है, तो ग्रेन के प्रोडक्शन को बढ़ा सकें। अब ये हमने किन किन क्रॉप्स में देखा था? ये हमने दो क्रॉप्स में देखा था, सिर्फ राइस में नहीं, बल्कि ना ही सिर्फ व्हीट में, बल्कि देखा था राइस और व्हीट दोनों में। किसमें देखा था? राइस और व्हीट दोनों में देखा था। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या होगा? Rice and wheat is the right answer. Pulses में इसका कोई योगदान नहीं था, तो यहाँ पर पल्सेस जो है वो गलत होगा, राइस व्हीट एंड पल्सेस नहीं होगा। Option C is the right answer. क्या होगा? Option C is the right answer. Clear है? आगे बढ़ा जाए, देखिए अगले क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। तो क्वेश्चन पूछा गया कि which of the following is a cereal crop, इनमें से कौन सी सीरियल क्रॉप होती है? एक बार आप आसानी से देखेंगे क्वेश्चन आपको बिल्कुल क्लियरली कट समझ में आ जाएगा। सीरियल क्रॉप की बात की गई है, मतलब खाद्यान्न खाद्यान्न फसलों की बात की गई है। बताइए, जो लिनसीड होता है वो आपकी ऑयल सीड क्रॉप होती है। कैसी होती है? ये आपकी ऑयल सीड क्रॉप होती है। का, क्या नाम होता है इसका लिनसीड का? लाइनम असिटेटिसिमम। क्या? लाइनम असिटेटिसिमम। व्हीट, कैस्टर, ये भी आपकी ऑयल सीड क्रॉप होती है। कैसी होती है? ऑयल सीड क्रॉप होती है। और जो काउपी होती है ये आपकी पल्स क्रॉप होती है। कैसी? पल्सेस क्रॉप में इंक्लूड किया जाता है। व्हीट ये सीरियल क्रॉप होती है। कैसी? सीरियल क्रॉप, खाद्यान्न फसलों में से इंक्लूड किया जाता है। जैसे आपका राइस हो गया, व्हीट हो गया, ये सभी आपके किस में आते हैं? ये आपके सीरियल्स क्रॉप के अंतर्गत आते हैं। ठीक है, क्लियर है? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या होगा? आजाद गौतम जी बी बता रहे हैं, बुद्ध जी बी बता रहे हैं, बिल्कुल क्लियर। यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? Option B is the right answer. Clear है? आगे देखिए, आगे आपका बताया गया question, Phalaris minor is an important weed of, जो आपका फैलरिस माइनर होता है वो किस क्रॉप में अटैक करता है या सबसे महत्वपूर्ण या इंपॉर्टेंट जो खरपतवार है वो किस क्रॉप में होता है, किस क्रॉप का है? राइस, व्हीट, मेज या फिर आपका ग्राउंडनट। आपने देखा होगा व्हीट के लिए बताया जाता है जो कि व्हीट में ये एक आपका मिमिक्री वीड होता है। कैसा होता है? मिमिक्री वीड होता है।
मिमिक्री वीड के रूप में ये आपका गेहूं में पाया जाता है। तो राइट आंसर आपका क्या होगा? व्हीट का इंपॉर्टेंट क्या माना जाता है? खरपतवार या फिर आपका वीड माना जाता है। ठीक है, I G K V R first, I G K V R first यानी कि जिसे हम लोग राजेश्वरी कहते हैं। राजेश्वरी ये आपकी जो वैरायटी है ये किस क्रॉप की वैरायटी मानी जाती है? तो ये जो आपकी वैरायटी है ये राइस या कह सकते हैं ये आपकी धान की वैरायटी मानी जाती है। किसकी? धान की वैरायटी मानी जाती है। प्लीज़ सेशन को एक बार शेयर करिएगा, बहुत ज़्यादा लोग नहीं जुड़े, प्लीज़ एक बार सेशन को शेयर करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जोड़िएगा, ठीक है, तो हमें थोड़ा सा अच्छा लगेगा। कमेंट को एक बार जल्द से जल्द सभी लोग कमेंट सेक्शन में आंसर बताइएगा। बिल्कुल सिंपल से क्वेश्चन है, आप सभी को आंसर पता होंगे, आई होप कि आपको आंसर पता होंगे। ठीक है, आगे देखिए इस क्वेश्चन का आंसर बताइएगा जल्द से जल्द क्या होगा कि which one is central to soil health. Soil health यानी कि मृदा स्वास्थ्य केंद्र का, मृदा स्वास्थ्य का केंद्र कौन सा होता है? Soil micro organism, soil moisture, soil organic carbon या फिर आपका सॉइल स्ट्रक्चर। तो जो इसका केंद्र होता है वो आपका क्या होता है? सभी लोग आंसर को टाइप कीजिएगा। क्वेश्चन नंबर इलेवन, इलेवन का जो राइट आंसर होगा वह क्या होगा? सॉइल ऑर्गेनिक कार्बन। इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा? सॉइल ऑर्गेनिक कार्बन जो होता है इसे सॉइल हेल्थ का सेंट्रल कहा जाता है। क्या कहा जाता है? सेंट्रल कहें या फिर केंद्र कहें, इसे कहा जाता। ठीक है, क्लियर है। सॉइल स्ट्रक्चर, सॉइल मॉइस्चर और आपके सॉइल माइक्रो ऑर्गेनिज्म इसके अंतर्गत नहीं आते हैं। अब देखिए अगला क्वेश्चन पूछा गया कि the theme of agricultural development in India during 2016 to 2017 is, यानी कि 2016 में जो इंडियन एग्री एग्रीकल्चरल डेवलपमेंट में इंडिया में 2016-17 में जो थीम चलाई गई या उसका थीम था वो क्या था? More from more, more from less, less from more या फिर मोर ड्रॉप लेस फ्रॉम। इसका जो राइट आंसर होगा वह क्या होगा? Option B is the right answer, more from less, मतलब कम से ज्यादा। हमें क्या कम इनपुट लगाएं और हमें ज्यादा क्या हो, ज्यादा जो है हमें यील्ड प्राप्त हो, वो इसका क्या था, वो इसका थीम था। 2016-17 की बात की गई है। अगला क्वेश्चन देखिए पूछा गया, the total food grain production in India during 2014-15 was estimated approximately. देखिए 2014-15 में फूड ग्रेन का प्रोडक्शन, टोटल फूड ग्रेन का प्रोडक्शन लगभग एस्टिमेट बताया गया अप्रोक्सीमेटली कितना था, 260 million ton, 255 million ton, 280 million ton या फिर आपका 301 मिलियन टन। इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा? इसका जो राइट आंसर होगा 255 मिलियन टन, यानी कि option B is the right answer. क्या होगा? Option B is the right answer. और अगला क्वेश्चन देखिए क्या पूछा गया, the father of blue revolution is. देखिए जो आपके ब्लू रिवॉल्यूशन की यदि हम लोग बात करते हैं तो ब्लू रिवॉल्यूशन जो संबंधित होती है वो आपकी किससे संबंधित होती है? नीली क्रांति जिसे हम लोग कहते हैं, ये आपकी संबंधित होती है फिश, फिश प्रोडक्शन से। किससे? फिश प्रोडक्शन से संबंधित होती है। एम एस स्वामीनाथन आपके ग्रीन रिवॉल्यूशन के फादर कहे जाते हैं। नॉर्मन ई बोरलाग ये भी आपके ग्रीन रिवॉल्यूशन के फादर कहे जाते हैं। यहाँ पर जो आपका राइट आंसर होगा वो क्या होगा? चौदह जो सॉरी जो आपका राइट आंसर होगा वो होगा डॉक्टर हीरा लाल चौधरी। क्या होगा? डॉक्टर हीरा लाल चौधरी, यानी कि चौदह का option D is the right answer. Doctor Hira Lal Chaudhary को फादर ऑफ ग्रीन रिवॉल्यूशन कहा जाता है। क्या कहा जाता है? फादर ऑफ ग्रीन रिवॉल्यूशन कहा जाता है। इनमें बताइएगा कि आपकी जो किसान खाद है वह किस फर्टिलाइजर को कहा जाता है? Which one of the following fertilizer is known as a Kisan Khad. किसान खाद के रूप में हम लोग किसे जानते हैं? शुभम त्यागी फिर से बता रहे हैं, बिल्कुल क्लियर है। यहाँ पर जो आपकी ब्लू ब्लू रिवॉल्यूशन होती है वो आपकी मछली से संबंधित होती है, फिश प्रोडक्शन से संबंधित होती है। देखिए फॉलोइंग फर्टिलाइजर is known किसान खाद, किसान खाद के नाम से जाना जाता है। क्या आप लोग यूरिया को किसान खाद के नाम से जानते हैं, या फिर आपका कैल्शियम अमोनियम नाइट्रेट, या फिर आपका अमोनियम सल्फेट, या फिर आपका नन ऑफ द अबव. अब आप लोग कमेंट सेक्शन में आंसर बताइएगा इसका राइट आंसर क्या होगा। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर ammonium sulphate, calcium ammonium nitrate, आपने सुना है सी ए एन जिसे हम लोग कहते हैं, क्या कहते हैं? कैल्शियम अमोनियम नाइट्रेट को ही हम लोग क्या कहते हैं? किसान खाद के नाम से जानते हैं। किसके नाम से? किसान खाद के नाम से जाना जाता है। ठीक है, हाँ, यूरिया के बारे में जो आपके टर्म पूछे जाते हैं, सबसे पहले यूरिया का फॉर्मूला पूछा जाता है N H two C O N H two, और उसके बाद यूरिया में कितने परसेंट नाइट्रोजन पाई जाती है, तो छियालीस परसेंट नाइट्रोजन पाई जाती है। कितनी? छियालीस परसेंट नाइट्रोजन पाई जाती है। क्लियर है। और किसान खाद हम लोग कैल्शियम अमोनियम नाइट्रेट को के नाम से जानते हैं। अब देखिए आपके पंद्रह क्वेश्चन यहाँ पर जनरल एग्रीकल्चर से थे। अब आपके क्वेश्चन आते हैं एग्रोनॉमी से। ठीक है, एग्रोनॉमी पोर्शन यहाँ से स्टार्ट होता है। एग्रोनॉमी में देखिए, हाँ सभी लोग सी कैन बता रहे हैं, सभी लोग C A N C A N C N सभी लोग बता रहे हैं, बिल्कुल क्लियर है। देखिए अगले क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं तो आपका क्वेश्चन पूछा गया कि फ्लडिंग मेथड इज।
Flooding flooding method of irrigation is used when, जो फ्लडिंग मेथड होती है इरिगेशन की वह हम लोग कब इसका प्रयोग करते हैं? तो field is levelled, enough water is available easily, यानी कि जब वाटर हमें आसानी से प्राप्त हो जाए, फील्ड आपका लेवल्ड हो, और बोथ ए एंड बी, या फिर वाटर इज लिमिटेड। आप लोग एक बात बताइए, जब वाटर हमारे पास सीमित मात्रा में होगा, बहुत ज़्यादा वाटर नहीं होगा, तो क्या हम लोग फ्लडिंग करेंगे अपने खेत में? फ्लडिंग का मतलब होता है बाढ़कृत सिंचाई। बाढ़कृत सिंचाई जो होती है, बाढ़ जिसे हम लोग कह देते हैं, ठीक है, क्लियर है। अब देखिए यहाँ पर फील्ड इज लेवल्ड, यहाँ पर आपका जो राइट फील्ड इज लेवल्ड, देखिए जो इसका राइट आंसर होगा वो क्या होगा? Option C is the right answer. क्या है? C is the. Sir blue revolution के फादर अरुण कृष्ण कृष्ण मियाँ क्या? देखिए मेरी बात सुनिएगा, ये जो आपका पेपर हुआ था 2017 का पेपर है, तब आपके जो थे वो उन, उनका क्या नाम था? हीरालाल चौधरी, ठीक है। अब आपके क्या है? अरुण कृष्ण, अरुण कृष्ण भी है, ठीक है, क्लियर है। अब देखिए water is limited, water is limited की बात करते हैं तो यहाँ पर वाटर इज लिमिटेड क्या होता है? जब हम लोग यहाँ पर राइट आंसर आपका क्या होगा? बोथ ए एंड बी, जब फील्ड इज लेवल्ड और enough water is available easily, जब ऐसी कंडीशन, दोनों कंडीशंस होती हैं तो हम लोग क्या करते हैं? पहली बात तो फील्ड आपका लेवल होना चाहिए, यानी कि प्लेन होना चाहिए, और दूसरी बात वाटर हमारे पास पर्याप्त रूप से होना चाहिए, बहुत ज़्यादा वाटर की कमी नहीं होनी चाहिए, तब हम लोग क्या करते हैं? फ्लडिंग इरिगेशन करते हैं। अब देखिएगा आपका क्या बताया गया कि which of the following is a long term effect of urea application. यदि हम लोग एक लॉन्ग टर्म तक यूरिया में यूरिया का एप्लीकेशन करते रहते हैं किसी फील्ड में, तो वहां पर हमें क्या देखने को मिलता है, क्या देखने को मिलता है? देखिएगा, मतलब ये है कि यदि अपने हम खेत में, अपने फील्ड में यूरिया का लगातार, यूरिया को लगातार देते रहें, लगातार उसका एप्लीकेशन करते रहें, तो वहां पर होगा क्या, जो लॉन्ग टर्म में तो आपके क्या होगा, देखिए सॉइल बिकम्स नेचुरल, सॉइल आपकी जैसी है वैसी रहेगी natural, soil becomes acidic, acidic हो जाएगी, या फिर सॉइल बिकम्स सेलाइन, सेलाइन हो जाएगी, या फिर आपकी नन ऑफ दी एम। तो यहाँ पर आपका जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा, जो सॉइल है वो आपकी कैसी हो जाती है, आपकी एसिडिक हो जाती है। कैसी, सॉइल बिकम्स एसिडिक, सॉइल आपकी एसिडिक हो जाती है। कैसी कंडीशन में, जब हम लोग उसमें यूरिया का एप्लीकेशन करने लगते हैं। Double zero rapeseed and mustard varieties refer to, देखिए double zero rapeseed and mustard varieties refer to, किसको रिफर करती हैं ये आपकी जो वैरायटीज हैं, ये रेफर करती है किसको, लो कंटेंट ऑफ बोथ, कौन कौन, इरूसिक एसिड एंड ग्लाइकोसाइनोलेट। देखो इरूसिक एसिड की जो मात्रा है वो दो प्रतिशत से क्या, दो प्रतिशत से कम होनी चाहिए। इरूसिक एसिड की मात्रा रैपसीड और मस्टर्ड में दो प्रतिशत से भी कम होनी चाहिए और उसी में लो कंटेंट होना चाहिए किसका, ग्लाइकोसाइनोलेट का। ये आपकी जो वैरायटी है ये प्रेफर करती है double zero rapeseed and mustard के रूप में, ठीक है। आगे देखिएगा तो यहाँ पर आपका जो राइट आंसर होगा वह क्या होगा, राइट आंसर आपका option C is the right answer. Clear है। आगे देखिए अगला क्वेश्चन पूछा गया कि which one is the aerobic variety, इनमें से कौन सी एरोबिक वैरायटी है। एरोबिक का मतलब क्या होता है, एयर मतलब वायवीय वैरायटी ऐसी कौन सी है। मतलब कहने का यह है कि किसकी, राइस की। अब आप हमें बताइए जो राइस होता है उसे हम लोग ऑक्सीडाइज्ड जोन में नहीं बल्कि रिड्यूस्ड जोन में उसे हम लोग ग्रो करते हैं, जहां पर पानी भरा होता है, पानी की पानी की पर्याप्त मात्रा होती है। तो बताया गया कि छत्तीसगढ़ में ऐसी कौन सी वैरायटी है एरोबिक वैरायटी जिसको हम लोग क्या करते हैं छत्तीसगढ़ में लगाते हैं। ऑप्शन दिए गए छत्तीसगढ़ एरोबिक वन, छत्तीसगढ़ एरोबिक टू या फिर इंदिरा एरोबिक वन या फिर इंदिरा एरोबिक टू। ये आपकी कुछ वैरायटीज दी गई हैं, उनके बारे में यहाँ पर पूछा गया है। तो छत्तीसगढ़ में हम लोग कौन सी एरोबिक वैरायटी को लगाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो आपका आंसर होगा वह क्या होगा, Indira aerobic one is the right answer. क्या होगा, Indira aerobic one is the right answer. Clear है। आगे देखिएगा अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया, which of the following is abbreviated as two four D. Hindi में देखिए टू फोर डी का संक्षिप्त नाम पूछा गया है, बिल्कुल क्लियर कट दिया गया है कि जो आपका टू फोर टू फोर डी होता है उसका पूरा नाम क्या होता है, टू फोर डाइक्लोरोफिनॉक्सी एसिटिक एसिड होता है। क्या होता है, टू फोर डाइक्लोरोफिनॉक्सी एसिटिक एसिड होता है। और यह आपका एक ऐसा हर्बिसाइड होता है जिसे हम लोग एज ए हार्मोन और एज ए हर्बिसाइड के रूप में भी प्रयोग करते हैं। और साथ ही साथ आपको बता दें यह आपका एक सिंथेटिक ऑक्सिन होता है। क्या होता है, सिंथेटिक ऑक्सिन हार्मोन होता है। जब हम लोग इसकी मात्रा 20 ppm से कम रखते हैं तो इसका प्रयोग एज ए हार्मोन किया जाता है, और जब इसकी मात्रा हम लोग 20 ppm से अधिक रखते हैं तब इसका प्रयोग एज ए हर्बिसाइड किया जाता है। ठीक है, क्लियर है इतनी बात। आगे देखिएगा अगला क्वेश्चन देखिए क्या पूछा गया। अगला क्वेश्चन पूछा गया कि in which crop earthing is not required. Earthing का मतलब होता है मिट्टी चढ़ाना। हम लोग इन क्रॉप किन इनमें से किन क्रॉप में मिट्टी को नहीं चढ़ाते हैं। अब आप आप लोग बताइएगा, शुगर कैन में मिट्टी चढ़ाई जाती है, सनफ्लावर में मिट्टी चढ़ाई जाती है, पोटैटो में मिट्टी चढ़ाई जाती है। यदि हम लोग पोटैटो मिट्टी नहीं चढ़ाएंगे तो वहां पर क्या होता है, सोलर रेडिएशन के माध्यम से।
सोलर रेडिएशन के माध्यम से वहां पर होता क्या है, यहाँ पर सोलिन सोलेनिन नामक एक टॉक्सिक सबस्टांस प्रोड्यूस होता है, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, सोलेनिन कहते हैं। हरा कलर का आलू हो जाता है, वहां पर जो पोटैटो होता है वो हरे कलर के ट्यूबर्स का फॉर्मेशन करता है, और जब यदि हम लोग उसको खाते हैं तो हमें थोड़ा सा कड़वा, जो कि कैसा विषैला होता है, टॉक्सिक सबस्टांस होता है, उसको ये प्रोड्यूस करता है। इसका जो राइट आंसर होगा क्वेश्चन नंबर 21 का जो राइट आंसर होगा, आपने कभी राइस में मिट्टी चढ़ाते हुए देखा है? नहीं, राइस में कभी भी मिट्टी नहीं चढ़ाई जाती है। तो यहाँ पर ठीक है, तो यहां पर आपका राइट आंसर क्या होगा, option D is the right answer. क्या होगा, option D is the right answer. और अगले क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं तो क्वेश्चन पूछा गया कि crop should be harvested at. देखिए हम लोग क्रॉप को हार्वेस्ट कब करते हैं, आपकी कौन सी मैच्योरिटी पर? देखिए physiological maturity, real maturity, over maturity या फिर नन ऑफ द अबव. देखिए आपको हम बता देते हैं, जब हमारी क्रॉप फिजियोलॉजिकल मैच्योरिटी पर होती है, यानी कि वो फिजियोलॉजिकली मैच्योर हो जाती है, तब हम लोग क्या करते हैं, तब हम लोग उसे हार्वेस्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या होगा, फिजियोलॉजिकल मैच्योरिटी का मतलब ऐसे कह सकते हैं, पूछा जाता है क्वेश्चन कि अपनी क्रॉप को हम लोग कितने मॉइस्चर कंटेंट पर हार्वेस्ट कर सकते हैं। अब जैसे यदि आपने सीरियल्स को ग्रो किया है तो सीरियल्स को हम लोग लगभग 18 से 19% पर हम लोग हार्वेस्ट कर लेते हैं, लगभग 13 से 14% पर उसकी थ्रेसिंग करवा देते हैं, और लगभग आपकी 8 से या 9 से 10% मॉइस्चर कंटेंट पर हम लोग क्या कर लेते हैं, इसका स्टोरेज कर देते हैं। क्या कर देते हैं, इसका स्टोरेज कर दिया जाता है। बिल्कुल क्लियर है। हार्वेस्ट करते हैं हम लोग फिजियोलॉजिकल मैच्योरिटी पर, जब इसमें जो आपका टेम्परे जब इसमें आपकी जो मॉइस्चर कंटेंट होता है 18 टू 19%, और थ्रेसिंग करवाते हैं लगभग 13 से 14% मॉइस्चर कंटेंट पर, और स्टोरेज करते हैं सीरियल्स क्रॉप को हमेशा हम लोग 8 से 10% पर। ठीक है, क्लियर है। हाँ, आगे देखिएगा, Chhattisgarh Madhuraj 55 is a rice variety having, मतलब जो आपकी छत्तीसगढ़ मधुराज 55 जो राइस की वैरायटी है उसमें क्या क्या करेक्टर पाए जाते हैं। जैसे बताया गया low zinc, high zinc, low glycemic index होता है उसका, या फिर हाई ग्लाइसेमिक इंडेक्स होता है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वह इसमें क्या होता है? लो ग्लाइसेमिक इंडेक्स होता है। किसमें? मधुराज 55 जो आपकी राइस की वैरायटी है वो यहाँ पर क्या होता है? लो ग्लाइसेमिक इंडेक्स पाया जाता है। क्या पाया जाता है? लो ग्लाइसेमिक इंडेक्स पाया जाता है। और अगला देखिए, अगला क्वेश्चन पूछा गया, the central arid zone research institute, जिसे हम लोग शॉर्ट में कजरी के नाम से जानते हैं। किसके नाम से? कजरी के नाम से जानते हैं। जितने भी आपके एरिड जोन में ग्रो की जाने वाली सब्जियां या फिर आपके जो भी क्रॉप्स होती हैं उनको हम लोग क्या करते हैं, यहीं पर जो कजरी है आपका एरिड जोन रिसर्च इंस्टीट्यूट, उनकी उन सभी की रिसर्च यहीं पर की जाती है। ठीक है, तो इसे हम लोग क्या कहते हैं? सेंट्रल एरिड जोन रिसर्च, जो कि कहां पर स्थित है? जोधपुर राजस्थान में स्थित है। कहां पर? जोधपुर राजस्थान में स्थित है। इसका एस्टेब्लिशमेंट ईयर पूछा गया है, ये इसका जो एस्टेब्लिशमेंट है वह आपका 1952 में हुआ था। कब हुआ था? 1952 में इसका क्या हुआ था? एस्टेब्लिशमेंट हुआ था। क्लियर है इतनी बात? आगे देखिएगा, अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया? अगला क्वेश्चन पूछा गया the temporary roots in maize root system are. देखिए मेज में जो आपकी रूट्स पाई जाती हैं, आपने देखा होगा, जैसे आपने मेज का प्लांट देखा होगा, ये तो हो गई आपकी सॉइल सरफेस, आपने कुछ इस प्रकार की रूट भी पाई देखी होंगी, ऊपर से कुछ कुछ इस प्रकार से रूट उसमें पाई जाती हैं। तो ये जो रूट होती हैं इन्हें हम लोग क्या कहते हैं? टैप रूट, या फिर कह सकते हैं जो सहारा देने वाली, क्योंकि इसका जो प्लांट होता है थोड़ा सा हाइट ज्यादा होती है। अब जो मेन रूट होती है इसकी, वह जो है इसे पूर्ण रूप से जब सहारा नहीं दे पाती है, ठीक है, जब इसको सहारा नहीं दे पाती है तो यहाँ पर कुछ टैप रूट का फॉर्मेशन होता है, जिन्हें हम लोग एरियल रूट भी कहते हैं। क्या कहते हैं? एरियल रूट भी कहते हैं। अब पूछा गया कि जो टेम्पररी रूट होती है मेज में, रूट सिस्टम में, मेज के रूट सिस्टम में, वह कौन सी होती है? तो वह जो आपकी होती है उसे हम लोग सेमिनल रूट के नाम से जानते हैं। किसके नाम से? जो सेमिनल रूट होती है वह आपकी टेम्पररी रूट होती है, यानी कि पहले सहारा देने के लिए ये आपकी आ जाती है, फिर जैसे ही उसमें परमानेंट रूट का फॉर्मेशन होता है वैसे ही ये क्या हो जाती है, वहां से हट जाती है या उनका डिकम्पोजिशन हो जाता है। बिल्कुल क्लियर है शुभम त्यागी जी, सेमिनल रूट बता रहे हैं, बिल्कुल क्लियर है, ठीक है। हाँ, आगे देखिएगा, अगला क्वेश्चन पूछा गया, अगला क्वेश्चन पूछा गया tensiometer was first used for scheduling irrigation by. जो आपका टेंसियोमीटर होता है, टेंसियोमीटर, टेंसियोमीटर का प्रयोग हम लोग मॉइस्चर सॉइल में मॉइस्चर के लिए, मॉइस्चर को मेजर करने के लिए टेंसियोमीटर का प्रयोग किया जाता है, मृदा की नमी को मापने के लिए, या फिर इसी को हम लोग मॉइस्चरोमीटर भी कह देते हैं, या मॉइस्चरोमीटर के द्वारा भी हम लोग क्या करते हैं, मृदा की नमी को मापते हैं, मृदा में पाई जाने वाली नमी को क्या करते हैं, मापते हैं। ठीक है, क्लियर है। आगे देखिएगा, आगे क्या बताया गया, तो यहाँ पर आपका जो first used for scheduling irrigation by क्या, रिचार्ड्स, किसने किया था पहली बार, किसने किया था, रिचार्ड्स नामक वैज्ञानिक ने किया था। किसने किया था, रिचार्ड्स नामक वैज्ञानिक ने किया था। ठीक है, क्लियर है। आगे देखिएगा, अगला क्वेश्चन पूछा गया, अगला क्वेश्चन पूछा गया कि which of the following can be used as foliar spray, इसमें से पत्तियों पर छिड़काव हेतु निम्न में से कौन सा उपयुक्त है, single super phosphate, calcium ammonium nitrate, urea या फिर आपका अमोनियम सल्फेट। तो आपको हम जानकारी के लिए बता दें कि यदि हमें फॉलियर स्प्रे करना होता है, क्या करना होता है, फॉलियर स्प्रे करना होता है, तो फिर यहाँ पर क्या होगा, तो हम लोग यूरिया का छिड़काव करते हैं। किसका, यूरिया का फॉलियर एप्लीकेशन करते हैं। ठीक है, तो option C is the right answer. और अगला क्वेश्चन पूछा गया कि आर्जो आर्जीमोन मैक्सिकाना, आर्जीमोन मैक्सिकाना जिसे हम लोग किसके नाम से जानते हैं, सत्यानाशी के नाम से जानते हैं। और ये जो सत्यानाशी होता है, क्या होता है, सत्यानाशी होता है, ये आपका सरसों का, जो सरसों में, सरसों का कैसा वीड होता है, ऑब्जेक्शनेबल वीड होता है। कैसा होता है, ऑब्जेक्शनेबल वीड होता है, यानी कि हिंदी में इसे आपत्तिजनक खरपतवार कहा जाता है। क्या कहा जाता है, आपत्तिजनक खरपतवार कहा जाता है। लेकिन आर्जोमोन मैक्सिकाना जो है वो आपका एक फैकल्टेटिव वीड भी होता है। कैसा होता है, फैकल्टेटिव वीड भी होता है। तो यहाँ पर आपका जो राइट आंसर होगा भाई क्या होगा, 28 क्वेश्चन का जो आपका राइट आंसर होगा option B is the right answer. क्या होगा, option B is the right answer. और अगले क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं, तो क्वेश्चन पूछा गया aroma in scented rice is due to the presence of, जो आपका एरोमा होता है सेंटेड राइस में जो सुगंध आती है वो किसकी प्रेजेंस के कारण आती है। ऑप्शन दिए गए वन एसिटाइल वन पायरे वन पायरेलाइन, या फिर आपका दूसरा है two acetyl one pyrroline, one acetyl two pyrroline, या टू एसिटाइल टू पायरे। है, तो यहाँ पर आपका जो राइट आंसर होगा भाई क्या होगा, option B is the right answer. क्या होगा, option B is the राइट आंसर बिल्कुल क्लियर है, यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा, टू एसीटाइल वन पाइरेलाइन, क्या क्लियर है। आगे देखिएगा अगला क्वेश्चन पूछा गया कांग्रेस ग्रास इज, जो कांग्रेस ग्रास होती है उसे हम लोग किसके नाम से जानते हैं, आप लोग जानते होंगे साइनोडन डक्टिलॉन जो होता है वो आपकी दूब घास होती है। क्या होती है, दूब घास होती है। लेकिन देखिए कांग्रेस घास जो हम जिसे हम लोग गाजर घास के नाम से भी जानते हैं, किसके नाम से, गाजर घास के नाम से भी जानते हैं, ये आपकी पार्थेनियम हिस्टेरोफोरस होती है। क्या होती है, पार्थेनियम हिस्टेरोफोरस को हम लोग गाजर घास या फिर कांग्रेस घास के नाम से जाना जाता है, क्योंकि 1960 के समय लगभग क्या हुआ था, 1960 के समय लगभग आपका हमारे देश में किसी दूसरे देश से गेहूं मंगाया गया था, उसी गेहूं के साथ ये आपके कुछ वीड कुछ वीड आ गए थे उसके साथ, तब इसे बहुत अच्छा हमारे देश में एनवायरनमेंट मिल गया, तो ये क्या कर गया, वृद्धि कर गया हमारे देश में, ठीक है। इसी प्रकार से ये आ गया था। तो कांग्रेस की सरकार थी, इसीलिए इसका नाम क्या रख दिया गया, कांग्रेस ग्रास रख दिया गया। अब देखिए अगला क्वेश्चन पूछा गया वाटर मैनेजमेंट, किससे क्वेश्चन पूछा जाता है। अब कुछ आपके क्वेश्चन है वाटर मैनेजमेंट के, टोटल आपके दो दो जो है आपके पोर्शन कंप्लीट हो चुके हैं, आपका जनरल एग्रीकल्चर और एग्रोनॉमी। अब क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे वाटर मैनेजमेंट के। देखिए क्वेश्चन क्या पूछा गया, specific yield is known as, जो आपकी स्पेसिफिक यील्ड होती है उसे हम लोग किसके नाम से जानते हैं, drainable porosity, effective rainfall, soil moisture या फिर आपका अवेलेबल वाटर। तो यहाँ पर आपका जो राइट आंसर होगा वह क्या होगा, ड्रेनेबल पोरोसिटी। जो आपकी स्पेसिफिक यील्ड होती है उसे हम लोग ड्रेनेबल पोरोसिटी के नाम से जानते हैं। Rainfall erosion depends upon the following except, मतलब किसी एक को छोड़कर, एक्सेप्ट वन, किसी एक को छोड़कर, आइडेंटिफाई दी ऑड वन। जो इसमें से कोई एक ऐसा है जिस पर रेनफॉल इरोजन जो होता है वो डिपेंड नहीं है, उसको हमें छांट करके बताना है। तो देखिए ऑप्शन दिए गए रेनफॉल इंटेंसिटी, देखिए इंटेंसिटी का मतलब होता है उसकी तीव्रता, क्या तीव्रता, सघनता। यदि रेनफॉल बहुत तेजी से होगी, क्या होगी, जब रेनफॉल बहुत तेजी से होती है तो ऐसी कंडीशन में क्या होता है, देखिए सभी लोग ए ए ए ए आंसर बता रहे हैं यहाँ पर, लेकिन थोड़ा सा ध्यान रखिएगा एक चीज को, क्या यहाँ पर पूछा गया है rainfall erosion depends upon the following, किन पर आधारित होती है, एक्सेप्ट वन, किसी एक को छोड़कर, आइडेंटिफाई दी ऑड वन। इतनी ही जल्दी तो हमें नहीं करनी होती है पेपर में, बस इसी चीज का ध्यान रखना चाहिए होता है, ठीक है। अब आंसर सही आए हैं, देखिएगा। रेनफॉल इंटेंसिटी ये आपकी तीव्रता पर आधारित होती है। जब बहुत तेज वर्षा होगी तो सॉइल के ऊपर जैसे ही बहुत तीव्रता से वर्षा गिरेगी, वर्षा की बूंद गिरेगी, ड्रॉपलेट साइज बड़ा होगा तो ये गिरेगा। वैसे ये क्या करेगा, एक बड़े आकार के सॉइल के पार्टिकल्स को वहां से किसी दूसरे स्थान पर ट्रांसपोर्ट कर देता है। तो यहाँ पर सॉइल इरोजन होगा। सॉइल टाइप, अब वो सॉइल का टाइप जो है वो किस प्रकार का है इस पर भी आधारित होती है। वेजिटेशन कवर, वेजिटेशन कवर का मतलब है हमारे हमारी सॉइल पर कितना वेजिटेशन पाया जा रहा है, मतलब वनस्पति कितनी है, घास फूस कितना है, झाड़ियां कितनी है, इन सभी चीजों पर ये डिपेंड करता है। जब बहुत ज्यादा झाड़ियां होती हैं, वनस्पति होती है, तो पहले जो आपकी रेनफॉल की ड्रॉपलेट आता है, ड्रॉ, ड्रॉपलेट आती है, वो आपकी पहले वनस्पति की पत्ती पर गिरती है, पत्ती से फिर वो नीचे आती है, यानी कि उसका जो प्रेशर होता है वो घट जाता है, आराम से नीचे पहुंचता है और कुछ आराम से नीचे पहुंचता है तो इरोजन होता है, लेकिन बहुत कम होता है। इसलिए रेनफॉल इरोजन जो है वो डिपेंड होता है किस पर, सॉइल टेम्परेचर। क्लियर है, किस पर आधारित होता है, सॉइल टेम्परेचर पर आधारित होता है। Option D is the right answer. आगे देखिएगा, water level record is used in, तो वाटर लेवल रिकॉर्ड होता है वो हम लोग किसमें इसका रिकॉर्ड, किसका प्रयोग करके हम लोग रिकॉर्ड लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए डगवेल, ट्यूबवेल, स्ट्रीम या फिर आपका ड्रेनेज मेजरमेंट। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या होगा, राइट आंसर आपका option C is the right answer. क्या होगा, option C is the right answer. कहां पर लेते हैं हम लोग, धाराओं में वाटर लेवल को रिकॉर्ड करते हैं। और अगला बताया गया the water requirement of groundnut crop is, जो आपकी ग्राउंड नट क्रॉप होती है उसके लिए जो वाटर रिक्वायर, देखिए पूछा जाता है क्वेश्चन क्या कि सबसे ज्यादा वाटर रिक्वायरमेंट किस क्रॉप की होती है, किस क्रॉप की होती है। सबसे ज्यादा वाटर रिक्वायरमेंट होती है शुगर केन की। कितनी होती है, लगभग 1600 से कहीं कहीं पर 2400 मिलीमीटर तक लिखा होता है शुगर केन। क्यों? क्योंकि ये लगभग एक से दो बल्कि तीन साल तक एक ही साथ ग्रो की जाती है, ठीक है। इसलिए यहाँ पर आपकी सबसे ज्यादा वाटर वाटर रिक्वायरमेंट किसकी होती है, शुगर केन की होती है। फिर उसके बाद आपकी राइस की होती है, राइस की होती है लगभग साढ़े छः सौ से सात सौ या साढ़े सात सौ मिलीमीटर तक होती है। और लगभग व्हीट की और आपकी <clears throat> जो आपका व्हीट होता है, इसके अलावा आपकी सोरघम या मिलेट की साढ़े चार सौ से साढ़े साढ़े पाँच सौ तक होती है, साढ़े छः सौ तक होती है। और आपकी सोयाबीन की जो आपकी होती है वो कितनी होती है, साढ़े चार सौ से साढ़े सात सौ मिलीमीटर। लेकिन यदि बात की जाए ग्राउंड नट की, तो ग्राउंड नट की जो आपकी वाटर रिक्वायरमेंट होती है वो होती है 400 से 600 मिलीमीटर। कितनी होती है? 400 से 600 मिलीमीटर होती है। बिल्कुल clear. Shubham Tyagi ji sugar cane की 1500 से 2500 होती है, बिल्कुल क्लियर है। 1500 2500 या फिर 1600 से 2400 तक कह सकते हैं। क्लियर है? हाँ, आगे देखिएगा, वो आपके डिपेंड करता है ऑप्शन के ऊपर, ठीक है। Crop has the highest irrigated area in India after rice and wheat. बताया गया भारत में चावल और गेहूं के बाद सबसे अधिक सिंचित क्षेत्र है वह आपका कौन सा? इरिगेटेड एरिया जो होता है, इरिगेटेड एरिया का मतलब होता है जिसमें इरिगेशन करने के लिए हमारे पास साधन उपलब्ध हो, वह एरिया इरिगेटेड एरिया कहलाता है। और जहां पर सिर्फ और सिर्फ वर्षा आधारित खेती जाती खेती की जाती है, सिर्फ वर्षा के आधार पर खेती की जाती है कि वर्षा होगी तब खेती हमारी हो पाएगी, मानसून आएगा तो खेती हो पाएगी, नहीं आएगा तो नहीं हो पाएगी। इन सभी चीज़ों को ध्यान में रखा जाता है। और यहाँ पर जो आपका राइट आंसर होगा वह क्या होगा? इरिगेटेड मतलब जहाँ पर सिंचाई के साधन मौजूद होते हैं। तो आफ्टर राइस एंड व्हीट कौन होता है? सोयाबीन, शुगर केन, ग्राउंडनट या फिर आपकी पल्सेस। तो आपका जो राइट आंसर होगा वह क्या होगा? Sugar cane is the right answer. क्या होगा? Sugar cane is the right answer. और देखिएगा अगला क्वेश्चन पूछा गया, which state in India has the highest irrigated area. कौन से स्टेट इंडिया के किस स्टेट में है हाईएस्ट इरिगेटेड एरिया है? हाईएस्ट इरिगेटेड एरिया का मतलब सबसे ज्यादा सिंचित क्षेत्र है जहां पर सिंचाई के साधन उपलब्ध हैं, वह आपका कौन सा है? 36 नंबर क्वेश्चन की बात करते हैं तो ऑप्शन सी यानी कि पंजाब जो है वो आपका सबसे ज्यादा इरिगेटेड एरिया रखता है। इंडिया में सबसे ज्यादा इरिगेटेड एरिया किसका है? वह आपका पंजाब का है। ठीक है, क्लियर है। The number of village tanks in Chhattisgarh is approximately, जो आपके विलेज टैंक के जो नंबर यानी कि कितने छत्तीसगढ़ में गांव के टैंकों की संख्या कितनी है अनुमानित, अप्रोक्सीमेटली अनुमानित रूप से कितनी है? 1200 प्लस दो बीस हजार प्लस अड़तीस हजार प्लस या फिर आपका 1 लाख प्लस। ठीक है, तो यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या होगा? क्वेश्चन नंबर 37 का जो राइट आंसर होगा वह क्या होगा? 1200 प्लस। क्या होगा? 1200 प्लस। और देखिए अगला क्वेश्चन पूछा गया, द इरिगेशन कमीशन, सिंचाई आयोग, in India made recommendation in, सिंचाई आयोग, भारत में सिंचाई आयोग ने सिफारिश की थी, कब की थी? 1972, 1985, 2000 या फिर आपका 2010। तो ये आपकी जो सिफारिश है वह कब की गई थी? यह आपकी की गई थी 1972 में, यानी कि option A is the right answer. क्या होगा? Option A is the right answer, बिल्कुल क्लियर है। शुभम त्यागी जी पंजाब बता रहे हैं, फनीधर यादव ए बता रहे हैं, बिल्कुल क्लियर। यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या होगा? 1972 इज द राइट आंसर। आगे देखिएगा अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया, irrigation is not measured in which of the following units. क्या बताया गया? इरिगेशन को हम लोग किस यूनिट में नहीं मापते हैं? क्या करते हैं? नहीं मापते हैं। लीटर में, हेक्टेयर सेंटीमीटर में, मिलीमीटर में, या फिर क्यूबिक मीटर पर सेकंड में। देखिए क्यूबिक मीटर पर सेकंड में मापा जाता है किसे? सिंचाई की जो आपका जल होता है, जल प्रवाह की दर को, जल प्रवाह की जो दर होती है उसे क्यूबिक मीटर प्रति सेकंड में मापा जाता है। मिलीमीटर मतलब एमएम की बात करते हैं, तो ये आपका जो एमएम होता है इसमें भी पानी इरिगेशन की इरिगेशन को मेजर किया जाता है। हेक्टेयर सेंटीमीटर में भी किया जाता है, हेक्टेयर सेंटीमीटर में भी किया जाता है, और और आपका लीटर में भी, लीटर में नहीं किया जाता है। लीटर में इरिगेशन वाटर को कभी नहीं मापा जाता है। तो यहाँ पर जो आपका राइट आंसर होगा वह क्या होगा? Option A is the right answer, बिल्कुल क्लियर। फनीधर यादव जी बता रहे हैं लीटर, बिल्कुल क्लियर है। अनीस सिंह ए बता रहे हैं, बिल्कुल क्लियर है। सभी के आंसर बिल्कुल राइट है। ठीक है, आगे देखिएगा अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया, soil moisture is not measured by. जो सॉइल मॉइस्चर होता है, जो मिट्टी में नमी को किससे नहीं मापा जाता है? देखिए आपका gravimetric method, gypsum block, psychrometer या फिर आपका न्यूट्रॉन मीटर, किसके द्वारा इसे नहीं मापा जाता है? तो जो आपका न्यूट्रॉन मीटर होता है उसके द्वारा इसे हम लोग नहीं माप सकते हैं, हम लोग नहीं माप सकते हैं। और अगला देखिए क्या पूछा गया, अगला जो आपका क्वेश्चन पूछा जाता है वह क्या है, agriculture meteorology and crop physiology से कुछ आपके क्वेश्चन आते हैं। देखिए क्या पूछे गए, agriculture meteorology and crop physiology. पहला क्वेश्चन है aridity index indicate. Aridity, aridity का मतलब क्या होता है? शुष्क सूचकांक, या कह सकते हैं शुष्कता सूचकांक। देखिए यहां पर लिखा भी गया है, इंगित करता है मतलब इंडिकेट करता है किसे? वाटर अवेलेबिलिटी को, डिग्री ऑफ ड्राइनेस को, सैचुरेशन लेवल को, या फिर मॉइस्चर लेवल को। ये किसे इंडिकेट करता है? ये इंडिकेट करता है डिग्री ऑफ ड्राइनेस को। किसे? डिग्री ऑफ ड्राइनेस को ये क्या करता है? इंडिकेट करता है। क्या करता है? इंडिकेट करता है। और देखिएगा अगला क्वेश्चन पूछा गया कि cyclone in the Bay of Bengal usually occur during the period. देखिए जो आपका जो साइक्लोन मेनली जो मानसून आता है, मानसून हमारे देश में दो दो तरफ से आता है, एक आपका साउथ वेस्ट मानसून और दूसरा आपका नॉर्थ ईस्ट मानसून। जो साउथ वेस्ट मानसून होता है वो आपका अरेबियन सागर यानी कि अरेबियन सी से आता है, और जो आपका नॉर्थ ईस्ट मानसून होता है वो आपका बे ऑफ बंगाल यानी कि बंगाल की खाड़ी से आता है। ठीक है, अब ये आता कब है? देखिए साइक्लोन, साइक्लोन बनता है बे ऑफ बंगाल में, usually occurring during the period कब बनता है? तो ये जो आपका बनता है जैसा कि आपको पता होगा जुलाई और अगस्त में। कब बनता है? जुलाई और अगस्त, यानी कि option C is the right answer. यहाँ पर आंसर आ भी चुके हैं, फनीधर यादव जुलाई अगस्त बता रहे हैं, बिल्कुल clear, option C is the right answer. क्या होगा? Option C is the right answer. और अगले क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं तो क्वेश्चन पूछा गया which of the following is not a weather hazard. ये आपका क्या होता है, इनमें से कौन वेदर हैजार्ड नहीं है। देखिए वेदर हैजार्ड की यदि हम लोग बात करते हैं तो देखिएगा वेदर हैजार्ड इनमें से नहीं है ड्रॉट, फ्लड, फ्रॉस्ट या फिर आपका अर्थक्वेक। देखिए ड्रॉट जो होता है वो आपका वेदर से संबंधित होता है, फ्लड जो होता है ये भी आपका वेदर से संबंधित होता है, फ्रॉस्ट जो होता है वो भी आपका वेदर से संबंधित होता है, लेकिन जो अर्थक्वेक होता है ये आपकी एक नेचुरल हैजार्ड होती है। क्या होती है? नेचुरल हैजार्ड के अंतर्गत आता है, जिसे हम लोग प्राकृतिक आपदा कहते हैं। क्या कहते हैं? प्राकृतिक आपदा कहते हैं। फ्रॉस्ट आप लोग सभी लोग जानते होंगे, जिसे हम लोग हिंदी में पाला कहते हैं और या तुषार कहते हैं, ये आपकी बाढ़ होती है। और ड्रॉट मतलब आपका क्या होता है? सूखा या फिर कह सकते हैं अनावृष्टि। क्या कह सकते हैं? सूखा या फिर अनावृष्टि कह सकते हैं। और देखिएगा अगला क्वेश्चन पूछा गया, सीड जर्मिनेशन डिपेंड्स ऑन, किस पर आधारित तो होता है? जो सीड जर्मिनेशन होता है वो आपका किस पर आधारित होता है? तो जो सीड जर्मिनेशन है टेम्परेचर, विंड, एटमॉस्फेरिक ह्यूमिडिटी या फिर आपका सीड वेट, किस पर आधारित होता है? तो ये जो है आपका आधारित होता है टेम्परेचर पर। देखिए सीड के जर्मिनेशन के लिए सबसे पहले याद रखिएगा, यहाँ पर सीड के जर्मिनेशन के लिए हमें इसके साथ साथ ऑक्सीजन और वाटर की यानी कि जल की भी आवश्यकता होती है, ऑक्सीजन और जल की भी आवश्यकता होती है। तो यहाँ पर जो आपका राइट आंसर होगा वह क्या होगा? ऑप्शन ए यानी कि temperature is the right answer, temperature पर आधारित होता है। रेस्पिरेशन अकर्स, जो आपका रेस्पिरेशन मतलब श्वसन होता है वो आपका कब होता है? ड्यूरिंग डे टाइम, दिन के समय में, ड्यूरिंग नाइट टाइम, रात्रि के समय में, ऑलवेज मतलब हमेशा, या फिर ऑन आ क्लाउडी डे। आप लोग हमें एक बात बताइए, चाहे वो प्लांट हो चाहे ह्यूमन ह्यूमन हो, ठीक है, रेस्पिरेशन कब होता है? रेस्पिरेशन डे में होता है, नाइट में होता है, या फिर हमेशा होता है, और या फिर आपका क्लाउडी वेदर में होता है। रेस्पिरेशन हमेशा होता है, ऑलवेज होता है, सिंपल सी बात है। छोटे से बच्चे से पूछ लीजिए जो दो या तीन क्लास में पढ़ता है वो भी बताएगा। रेस्पिरेशन, श्वसन जो होता है वो एक हमेशा निरंतर लगातार चलने वाली प्रक्रिया होती है, ठीक है। तो ये कभी रुकता नहीं है, बस ये रुक जाता है ना, जिस दिन ये रुक गया उसी दिन व्यक्ति का गोविंदा है नमो नमः हो जाता है, ठीक है, क्लियर है। हार्वेस्ट इंडेक्स की बात करते हैं। देखिए harvest index is the ratio of, किस किस का रेशियो होता है हार्वेस्ट इंडेक्स, तो हम आपको बता देते हैं, economic yield to biological yield. Economic yield और बायोलॉजिकल यील्ड का जो रेशियो होता है उसी को हम लोग क्या कहते हैं, हार्वेस्ट इंडेक्स कहते हैं। इकोनॉमिक यील्ड का मतलब वह यील्ड होती है जिसे हम लोग क्या करते हैं, जिसे हम लोग आपके कहां पर, जैसे जो ग्रेन हो गया, सीड हो गया, ये आपकी इकोनॉमिक यील्ड कहलाती है। बायोलॉजिकल यील्ड में आपका जैसे आता है जो स्ट्रॉ हो गया, स्ट्रॉ हो गया आपका, या फिर उससे जो भी हमें जलाने के लिए कोई फ्यूल के रूप में ईंधन प्राप्त हुआ, वो आपका क्या हो सकता है, बायोलॉजिकल यील्ड होती है, ठीक है। तो हार्वेस्ट इंडेक्स जो होता है वो इकोनॉमिक यील्ड और बायोलॉजिकल यील्ड का रेशियो कहलाता है। क्या कहलाता है, रेशियो कहलाता है। और अगला क्वेश्चन देखिए क्या पूछा गया। अगला क्वेश्चन जो पूछा गया वह है कि the average drop of air with height lapse rate in troposphere is. जो आपका ट्रोपोस्फियर होता है, ट्रोपोस्फियर पहला माना जाता है। यहाँ पर जो आपकी लैप्स रेट होती है, <clears throat> लैप्स रेट का मतलब होता है ऊंचाई के साथ जैसे ही हम लोग आगे बढ़ते हैं, ऊंचाई के साथ जैसे ही हम लोग क्या होते हैं, आगे बढ़ते हैं, तो फिर आगे बढ़ते ही वहां पर होता क्या है, ऊंचाई के साथ बढ़ते हैं तो टेम्परेचर डिक्रीज होता है। इसी टेम्परेचर के घटने की क्रिया को लैप्स रेट कहते हैं। और नॉर्मल जो लैप्स रेट होती है वो आपकी साढ़े छः डिग्री सेंटीग्रेड पर किलोमीटर कह सकते हैं, या फिर थ्री या फिर three degree centigrade three degree centigrade पर फीट भी कह सकते हैं, पर हंड्रेड पर सॉरी थाउजेंड फीट भी कह सकते हैं। तो ये दोनों यूनिट होती हैं, इनको आपको याद रखना है। यहाँ पर जो आपका राइट आंसर होगा भाई क्या होगा, option A is the right answer. Phanidhar Yadav बिल्कुल क्लियर, साढ़े छह डिग्री सेंटीग्रेड बता रहे हैं, बिल्कुल क्लियर है। आगे देखिएगा अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया, the unit of pressure designated by international system is. जो आपका इंटरनेशनल सिस्टम में जो यूनिट ऑफ प्रेशर डिजाइनेटेड होता है किसके द्वारा होता है, इंच, मिलीबार, सेंटीमीटर या फिर आपका पास्कल। तो आपका जो राइट आंसर होगा वह क्या होगा, वह आपका इंटरनेशनल सिस्टम में पास्कल का प्रयोग किया पास्कल के द्वारा डिजाइनेटेड होता है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या होगा? Option D is the right answer. क्या होगा? Option D is the right answer. अगला क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया, the approximate distance between the sun and the earth is. देखिए पूछा गया है, अप्रोक्सीमेट डिस्टेंस पूछी गई है सन और अर्थ के बीच की, पृथ्वी और सूर्य के बीच की जो दूरी है वो कितनी है? सभी को पता होगा 1500 मिलियन किलोमीटर है। कितनी है? 1500 मिलियन किलोमीटर है। और अगला देखिए, अगला क्वेश्चन पूछा गया, which crop usually shows greater stomatal resistance, यानी कि ऐसी कौन सी क्रॉप है जो सामान्यतया शो करती है ग्रेटर स्टोमेटल रेजिस्टेंस। कौन सी ग्रेटर स्टोमेटल रेजिस्टेंस से क्या होती है, शो होती है, रेजिस्टेंस शो करती है। तो देखिए कौन सी होती है स्टोमेटल रेजिस्टेंस, मतलब जो उसमें स्टोमेटा पाए जाते हैं उसी से रेजिस्टेंस पूछा गया है। अल्फा अल्फा, सोयाबीन, सोरघम या फिर आपकी वीट। तो वह आपकी क्रॉप कौन सी होती है? वह आपकी सोरघम क्रॉप होती है। कैसी होती है? सोरघम क्रॉप होती है। क्यों होती है? क्योंकि ये इसीलिए इसे क्या कहा जाता है, कैमल क्रॉप भी कहा जाता है। क्या? कैमल क्रॉप भी कहा जाता है, क्योंकि इसमें जो स्टोमेटा का रेगुलेशन होता है, स्टोमेटा जो खुलने और बंद होने के लिए पूछा जाता है कौन सा तत्व इसमें रिस्पॉन्सिबल होता है, तो हमेशा याद रखना पोटेशियम तत्व यहाँ पर क्या होता है, रिस्पॉन्सिबल होता है। और हम आपको बता दें कि ये इसे कैमल क्रॉप कहा जाता है क्योंकि बहुत कम मात्रा में पानी की इसे आवश्यकता होती है, क्योंकि इससे जो ट्रांसपिरेशन का लॉस होता है, ट्रांसपिरेशन लॉस होता है वो बहुत कम होता है, इसलिए इसे पानी की आवश्यकता कम होती है, इसीलिए इसे ग्रेटर स्टोमेटल रेजिस्टेंस। इसमें कैसे होते हैं, जो स्टोमेटा होते हैं बहुत ज़्यादा खुलते और बंद नहीं होते हैं। जब स्टोमेटा बंद रहेंगे तो उनसे पानी का जो लॉस है वो भी नहीं हो पाएगा। तो यहाँ पर आपका जो राइट आंसर होगा वह क्या होगा, option C is the right answer. अब देखिए अगला जो आपका पोर्शन आता है एंटोमोलॉजी एंड पैथोलॉजी। इस पोर्शन को हल करने से पहले आप सभी के लिए एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है। यदि आप लोग प्रिपरेशन कर रहे हैं CG Vyapam rural agriculture extension extension officer की, तो आप सभी के लिए हमारा प्लेटफॉर्म लेकर के आया है बहुत ही शानदार मॉक टेस्ट। इन मॉक टेस्ट में आपको मिलने वाले हैं 20 plus difficulty based mock test, जो कि आपके एग्जाम के पैटर्न के आधार पर यहाँ पर आपको प्रोवाइड किए जाएंगे। जैसा आपका एग्जाम का पैटर्न होता है, easy, moderate to high level, जैसा भी आपका एग्जाम का पैटर्न होता है उसी syllabus के आधार पर और उसी पैटर्न के आधार पर यहाँ पर आपको चीज़ें प्रोवाइड कराई जाएंगी।
2000 प्लस मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे आपके एग्जाम के लिए, और यहाँ पर जो क्वेश्चन होंगे वो आपके एग्जाम से रेलिवेंट होंगे। गेट कंप्लीट एनालिसिस, यानी कि ये सभी चीजें यहाँ पर आपको मिल जाएंगी। जब आप लोग इस मॉक टेस्ट को लगाएंगे तो आपको एकदम ऐसा लगेगा जैसे रियल टाइम टेस्ट एक्सपीरियंस होगा। ठीक है, आप पेपर को जब देने जाएंगे, जो आपका रियल पेपर होगा, पेपर देने जाएंगे तो वहां पर आपको लगेगा कि ऐसे क्वेश्चन तो हम बहुत ज़्यादा पहले भी कर चुके हैं, थोड़ा अच्छा सहज आप महसूस करेंगे अपने आप को। तो यदि आप भी अपने अपने सिलेक्शन को इंश्योर करना चाहते हैं, इस पेपर को क्रैक करना चाहते हैं, तो इसे परचेज करिएगा। परचेज के लिए जो आपकी फीस है वो एक सौ निन्यानवे रुपीस रखी गई है, मात्र एक सौ निन्यानवे रुपीस रखी गई है। इसे परचेज करने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक मिल जाएगा, वहां से आप लोग इसे परचेज कर सकते हैं। और जो हमारा प्ले स्टोर ऐप है, वहां प्ले जो हमारा एप्लीकेशन है Agriculture & GK, वहां पर जाकर के भी आप लोग इसे परचेज कर सकते हैं। ठीक है, क्लियर है। आगे देखिएगा, अगले क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। तो क्वेश्चन आपका पूछा गया एंटोमोलॉजी एंड पैथोलॉजी से आपके कुछ क्वेश्चन यहाँ पर आते हैं। देखिए क्वेश्चन पहला क्या है, which part of the insect exoskeleton, जो exoskeleton is composed of living cells. किस लिविंग सेल्स, जो कि आपका इंसेक्ट में कौन सा पार्ट ऐसा होता है एक्सोस्केलेटन का, जो एक्सोस्केलेटन होता है वो कई पार्ट में बटा हुआ होता है, तो is composed of living cell, living cell से बना होता है, प्रोक्यूटिकल, एपिडर्मिस, क्यूटिकुलिन लेयर और आपका बेसमेंट मेम्ब्रेन। तो देखिएगा यहाँ पर जो आपका राइट आंसर होगा, देखिए प्रोक्यूटिकल जो होती है वो क्यूटिकल से ऊपर वाली लेयर होती है, एपिडर्मिस क्यूटिकुलिन लेयर ये आपकी क्यूटिकल की बनी हुई होती है, क्यूटिकुलिन लेयर क्यूटिकल की बनी होती है, बेस मेम्ब्रेन, बेसमेंट मेम्ब्रेन सबसे निचली वाली लेयर होती है, उसे हम लोग बेसमेंट मेम्ब्रेन कहते हैं। आप लोगों ने शायद इस क्वेश्चन को अच्छे से कहीं ना कहीं पढ़ा होगा, इसको बढ़िया से बॉडी वॉल जो होता है इंसेक्ट का, जो एक्सोस्केलेटन होता है, उसे आपने अच्छी तरीके से कहीं ना कहीं अवश्य पढ़ा होगा। तो इसका जो राइट आंसर होगा उसे हम लोग क्या कहते हैं, एपिडर्मिस कहते हैं, जो कि लिविंग सेल्स से मिलकर के बना होता है। किससे? लिविंग सेल्स से मिलकर के बना होता है, उसे हम लोग एपिडर्मिस कहते हैं। क्या कहते हैं? एपिडर्मिस, या कहीं कहीं पर एपिडर्मिस सेल्स भी लिखा होता है, तो वो आपका क्या होता है, एपिडर्मिस होता है। ठीक है, आगे देखिएगा अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया, an insect's head is specialised for. देखिए जो इंसेक्ट में हेड होता है, इंसेक्ट में जो हेड होता है वो किसके लिए, उसमें स्पेशलाइजेशन किसके लिए होता है, कीट का सिर विशेषता किस प्रयोजन के लिए होता है, रिप्रोडक्शन एंड डाइजेशन, क्या वह प्रजनन और पाचन के काम में आता है हेड? नहीं। इंजेशन एंड परसेप्शन, भोजन ग्रहण एवं प्रत्यक्षण के लिए, ओरिएंटेशन एंड लोकोमोशन, अभिमुखीकरण एवं संचलन, ओरिएंटेशन ये आपका लोकोमोशन, और लोकोमोशन मतलब हम लोग चलने के लिए पैर का प्रयोग करते हैं, एडॉप्टेशन एंड रेस्पिरेशन, श्वसन अनुकूलन। यहाँ पर जो आपका राइट आंसर होगा वह शायद आपको समझ में आ भी रहा होगा, इंजेशन एंड परसेप्शन। ये जो आपका हेड का प्रकार होता है, जिसे हम लोग हिंदी में भोजन ग्रहण करने का कार्य एवं प्रत्यक्षण का कार्य कहते हैं, ये हेड का कार्य होता है। क्या होता है? हेड का कार्य होता है। ठीक है, क्लियर है। अब देखिए अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया, what is the unit of L D fifty. L D fifty की जो यूनिट होती है, एल डी फिफ्टी का पूरा नाम होता है क्या? Lethal dose. Lethal dose, lethal का मतलब होता है, लीथल का मतलब होता है डेथ, यानी कि कितनी डेथ हुई है, यानी कि 50 में लिखा गया है तो मतलब जो कोई भी केमिकल है, कई प्रकार के केमिकल्स आते हैं इंसेक्ट के लिए लीथल डोज के रूप में, तो एल डी फिफ्टी का मतलब होता है 50% पॉपुलेशन को ये क्या करता है, कम कर देता है। 50% पॉपुलेशन को ये क्या कर देता है, कम कर देता है, वही आपका लीथल डोज या एल डी फिफ्टी कहलाता है। तो उसकी यूनिट क्या होती है, milligram per kilogram of insect. क्या होता है, इसकी जो यूनिट होती है वह आपकी क्या होती है, इसकी जो यूनिट होती है वह आपकी milligram per gram of insect body weight होती है। ठीक है, क्लियर है। आगे देखिएगा अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया, यहाँ पर जो आपका राइट आंसर होगा option A is the right answer. अगला क्वेश्चन पूछा गया in an IPM programme, IPM programme में आईपीएम का पूरा नाम आप लोग जानते होंगे, आईपीएम का पूरा नाम होता है इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट। इसमें विच कंट्रोल कंसीडर्ड फर्स्ट, पहला जो आपका कंट्रोल होता है इंसेक्ट के लिए हम लोग कौन सा कंसीडर करते हैं, कल्चरल, केमिकल, मैकेनिकल या फिर आपका लेजिस्लेटिव। देखिए सबसे पहला जो आपका किया जाता है जब हम लोग क्रॉप को ग्रो ही कर रहे होते हैं तब हम लोग सबसे पहले कल्चरल कंट्रोल को करते हैं। कल्चरल के अंतर्गत आता है हम लोग फसल चक्र को अपनाते हैं, क्रॉप की सॉरी फील्ड की अच्छे से प्लाविंग कर देते हैं, वेल प्रिपेयर्ड सीड बनाते हैं, बढ़िया बीज सैया बनाते हैं और प्लाविंग सबसे पहले करते हैं। यहाँ पर हम लोग बढ़िया एकदम गहरी जुताई करते हैं ताकि जो भी उसमें प्यूपा, लार्वा, एग्स हमारे हमारे फील्ड में होते हैं वो ऊपर आ जाएं, सोलर रेडिएशन के माध्यम से वो क्या हो जाते हैं, नष्ट हो जाते हैं। तो इस प्रकार से यहाँ पर जो आपका राइट आंसर होगा वह क्या होगा, option first is the right answer. जब किसी से हमारा नियंत्रण नहीं होता है तब सबसे लास्ट जो आपका मेथड आता है, बेस्ट मेथड, वह आपका केमिकल मेथड माना जाता है। क्या माना जाता है? फिर हम लोग केमिकल्स का प्रयोग करते हैं। Which of the following is not a method of insect control, इनमें से कौन सा एक इंसेक्ट कंट्रोल का मेथड नहीं होता? Which of the following is not a method of insect control? Cultural control भी होता है, मैकेनिकल कंट्रोल भी होता है, बायोलॉजिकल कंट्रोल भी होता है। All are the methods of control. यहाँ पर जो आपका राइट आंसर होगा वह क्या होगा? देखिए कल्चरल कंट्रोल के द्वारा भी हम लोग इंसेक्ट को करते हैं और कंट्रोल करते हैं, मैकेनिकल, बायोलॉजिकल, तो ये सभी सही है, इसलिए राइट आंसर आपका option D is the right answer. क्या होगा? Option D is the right answer. Which structure are not endocrine organs of insect? इनमें से कौन सा जो स्ट्रक्चर है आर नॉट एंडोक्राइन, मतलब कौन सी संरचनाएं कीट के अंतःस्रावी अंग नहीं है। देखिएगा, कॉर्पोरा कार्डियाका, प्रोथोरेसिक ग्लैंड्स, सलाइवरी ग्लैंड्स या फिर आपका वेंट्रल गैंग्लिया। क्या है? Ventral ganglia. तो यहाँ पर जो आपका वेंट्रल गैंग्लिया, जैसे आप लोग जानते होंगे क्वेश्चन नंबर 56, इसका जो राइट आंसर होगा सलाइवरी ग्लैंड। जो सलाइवरी ग्लैंड होता है वो आपका एंडोक्राइन मतलब अंतःस्रावी अंग में नहीं आता है। क्या? अंतःस्रावी अंग में नहीं आता है, यानी कि ऑप्शन सी जो है वह यहाँ पर राइट आंसर होगा। क्या होगा? Option C is the right answer. और अगले क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं तो क्वेश्चन आपका पूछा गया the scientific and commercial method of bee keeping for the production of honey and wax is called. उसे हम लोग क्या कहते हैं? Scientific and commercial method. देखिए पिस्सीकल्चर, सिल्वीकल्चर, पिस्सीकल्चर आपका कहा जाता है फिश प्रोडक्शन को, फिश प्रोडक्शन को कहा जाता है या कल्टीवेशन ऑफ प्रोडक्शन कह सकते हैं। सिल्वीकल्चर आपका कहा जाता है ट्री क्रॉप को ग्रो करना, tree cultivation of tree crop. Sericulture कहा जाता है आपका रेशम कीट का पालन, और एपीकल्चर कहा जाता है किसे? बी कीपिंग को एपीकल्चर कहा जाता है। किसे कहा जाता है? बी कीपिंग को एपीकल्चर कहा जाता है। ठीक है, आगे देखिएगा अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया, which of the following insect pest is also called the lesser grain borer. इनमें से कौन सा ऐसा इंसेक्ट है, इंसेक्ट पेस्ट है जिसे हम लोग लेजर ग्रेन बोरर के नाम से भी जानते हैं? किसके नाम से? लेजर ग्रेन बोरर के नाम से भी जानते हैं। वह आपका जो इंसेक्ट होता है वह उसका साइंटिफिक नेम होता है राइजोपर्था डोमिनिका। क्या होता है? राइजोपर्था डोमिनिका होता है। ट्रोगोडर्मा ग्रेनेरियम आप लोग जानते होंगे, जिसे हम लोग पाटा कहते हैं। ये ट्रोगोडर्मा ग्रेनेरियम जो है दो परसेंट मॉइस्चर कंटेंट पर भी क्या कर जाता है, दो परसेंट मॉइस्चर कंटेंट पर भी ये आगे अपने आप को जीवित रह सकता है, अलाइव रह सकता है। ठीक है, लेजर ग्रेन बोरर का साइंटिफिक नेम या फिर इसे हम लोग राइजोपर्था डोमिनिका के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, obligate diapause is usually observed in which insect. जो आपका ऑब्लिगेट डायापॉज होता है is usually observed in which insect, किस इंसेक्ट में पाया जाता है? यूनिवोल्टाइन स्पीसीज, बाईवोल्टाइन स्पीसीज या फिर मल्टीवोल्टाइन स्पीसीज या फिर आपका नन ऑफ the above, किसमें पाया जाता है? तो ये जो आपका होता है 59 नंबर क्वेश्चन का ऑब्लिगेट डायापॉज, क्या ऑब्लिगेट डायापॉज जो होता है ये आपका पाया जाता है यूनिवोल्टाइन स्पीसीज, यूनिवोल्टाइन स्पीसीज में पाया जाता है, यानी कि जिसमें क्या कह सकते हैं वोल्टिंग, मोल्टिंग, मोल्टिंग एक बार होती है यूनिवोल्टाइन हो गया, दो बार होती है बाईवोल्टाइन हो गया, और आपका बहुत बार होती है तो उसे मल्टीवोल्टाइन कहते हैं। Which insect do not belong to the order Diptera. देखिए डिप्टेरा ऑर्डर से जितनी भी फ्लाई होती हैं वो बिलोंग करती हैं, मॉस्किटो होते हैं वो बिलोंग करते हैं, लेकिन आपका जो यहाँ पर मॉस्किटो जो होते हैं not belong to the Diptera. Diptera से जो मॉस्किटो होता है वो डिप्टेरा ऑर्डर से बिलोंग नहीं करता है। नेट्स, मिज, ये सभी आपके किससे, और जितनी भी व्हाइट फ्लाई या फ्लाई कह सकते हैं वो सभी डिप्टेरा ऑर्डर से बिलोंग करते हैं। किससे? डिप्टेरा ऑर्डर से बिलोंग करते। ठीक है, क्लियर है। आगे देखिएगा अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया। अगला क्वेश्चन पूछा गया सॉइल साइंस से। अब देखिए आपके अगले क्वेश्चन आते हैं सॉइल साइंस से। तो सॉइल साइंस के बारे में यदि हम लोग बात करते हैं तो सबसे पहला क्वेश्चन पूछा गया alluvial soil are formed by, किसके द्वारा बनती हैं? The deposition of sediments, the deposition of sediments by rivers, its tributaries and other streams. इससे पहला ऑप्शन दिया गया है नदियों या उनकी सहायक नदियों व अन्य जलधाराओं द्वारा लाए गए तलछट सेडिमेंट के जमा होने से, या फिर इरोजन ऑफ अपलैंड उच्च भूमियों के मृदा क्षरण से, या फिर आपका landslides in hill areas और नन ऑफ the above. तो हम आपको बता दें कि देखिए एल्यूवियल सॉइल जो होती है वो आपकी जब सेडिमेंट बहकर के आता है नदियों से या उनकी ट्राइब्यूटरी जो उनकी सहायक नदियां होती हैं उनसे, तो जब उनका डिपोजिशन होता है वहीं पर आपकी क्या बनती है, एल्यूवियल सॉइल बनती है। क्या बनती है? एल्यूवियल सॉइल बनती है। तो आपका राइट आंसर क्या होगा? Option A is the right answer. क्या होगा? Option A is the right answer. अगला क्वेश्चन पूछा गया the cause of formation of salt affected soils. Cause of formation of salt affected soil consisting of saline and alkaline soil. पूछा गया लवण प्रभावित मृदाएं जिनमें खारी मतलब सेलाइन एवं क्षारीय मृदाएं सम्मिलित होती हैं के बनने का कारण होता है, क्या होता है? Inundation of tidal water in coastal areas या फिर deposition of salts on soil surface through capillaries as an result of over irrigation, या फिर बोथ ए एंड बी, या फिर आपका नन ऑफ the above. तो इसका जो राइट आंसर होगा वह क्या होगा? Option C is the right answer, यानी कि दोनों यहाँ पर क्या होंगे, क्लियर होंगे। हिंदी में अभी पढ़ लेते हैं। समुद्री क्षेत्रों में ज्वार भाटा से जल आप्लावन, मृदा सतह पर अधिक सिंचाई के कारण या फिर कोशिकाओं द्वारा लवणों का जमाव। ठीक है, क्लियर है। तो ये दोनों यहाँ पर फैक्टर कार्य करते हैं। अगला आता है most of the upland of Chhattisgarh are, यानी कि छत्तीसगढ़ की ज़्यादातर उच्च भूमि मृदाएं हैं। कैसी हैं? Most of the upland of Chhattisgarh are कैसी होती हैं? एल्यूवियल, सैलाइन, अल्कलाइन या फिर आपकी एसिडिक। तो ये आपकी कैसी होती हैं? एल्यूवियल या फिर आपकी एसिडिक, अल्कलाइन, ये आपकी कैसी होती हैं? ये आपकी एसिडिक होती हैं। कैसी होती हैं? एसिडिक मृदाएं यानी कि अम्लीय मृदाएं पाई जाती हैं। और अगला क्वेश्चन देखिए क्या पूछा गया, किस पोषक तत्व की कमी के कारण पौध धीमी एवं अवरुद्ध हो जाती है तथा पुरानी पर पुरानी पत्तियों पर विशेष नीचे की ओर बैंगनी रंग देता है। देखिए, the deficiency of which nutrient causes slow and stunted plant growth and purple coloration of older leaves, particularly on the underside. यहाँ पर बताया गया nutrient cause slow and stunted plant growth and purple coloration of the older leaf. जो ओल्डर लीफ होती हैं वहां पर क्या हो जाता है, पार्टिकुलरली कलरेशन पर्पल कलर की हो जाती हैं इन दी अंडर साइड। उसे वहां पर कौन सा आपका तत्व के कमी के कारण, पोषक तत्व की कमी के कारण होते हैं। तो देखिए जो आपका राइट आंसर होगा वह क्या होता है, फॉस्फोरस होता है। क्या आएगा जो राइट आंसर होगा यहाँ पर, वह आपका क्या आएगा, phosphorus is the right answer. The term that related to, जो आपका टर्म है वो रिलेटेड है, किससे रिलेटेड है, physiological disorder that occurs due to the deficiency of mineral element manganese, potash, zinc, Fe, manganese, sulphur and nitrogen. दूसरा, a condition in which leaves और plant parts become abnormally yellow is called, उसे हम लोग क्या कहते हैं, उसे हम लोग क्या कहते हैं, देखिएगा यहाँ पर आपका right answer chlorosis, moulted, mottled या फिर आपका नेक्रोसिस या फिर आपका कैसा, नन ऑफ द अबव। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या होगा, यहाँ पर आपका जो राइट आंसर होगा क्वेश्चन नंबर 65 का जो राइट आंसर होगा वह क्या होगा, क्लोरोसिस। क्या होगा, chlorosis is the right answer. क्या होगा, chlorosis is the right answer. और अगला क्वेश्चन देखिएगा क्या पूछा गया, land capability classes, land capability classes are designated by the numbers one to eight, आठ, एक से लेकर के आठ भागों में बांटा गया है। What do the numbers indicate, क्या नंबर्स इंडिकेट करते हैं? पहला, the numbers indicate progressively lower limitation and narrow choice for particular practical use, या नंबर, या फिर आपका जो यहाँ पर राइट आंसर होगा वह क्या होगा, option C is the right answer. The number indicate progressively greater limitation and narrower choices for practical use. इसका राइट आंसर क्या होगा, option C is the right answer. क्या होगा, option C is the right answer. और अगले क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं तो आपका क्वेश्चन क्या पूछा गया, Bhata Entisols of Chhattisgarh belongs to which textural group of texture. Bhata जो होता है कंकड़ीली, मोटी रेतीली रेतीली से दोमट। तो यहाँ पर आपका जो राइट आंसर होगा वह क्या होगा? Gravelly coarse sandy to loamy, sandy loam या फिर आपका सैंडी क्ले लोम या फिर आपका clay soil. Entisol of Chhattisgarh, entisol of Chhattisgarh बताया गया है क्या? एंटीसोल मतलब ये सॉइल ऑर्डर है, छत्तीसगढ़ के एंटीसोल में बिलोंग करती है। किस ग्रुप की, किस ग्रुप में मतलब टेक्सचर होता है, सॉइल टेक्सचर किस तक का होता है? तो 67 का वहां पर gravelly coarse sandy to loamy मतलब कंकड़ीली मृदाएं होती हैं और साथ ही साथ मोटी रेतीली से दोमट मृदाएं होती हैं। कैसी होती हैं? मोटी रेतीली दोमट मृदाएं होती हैं। In majority of the case soil pH for optimal plant growth is, तो majority of the cases, majority of the cases में सॉइल का जो पीएच है for optimal plant growth is कितना होता है? Is greater than 7.5, between 6 to 8 या फिर आपका बिटवीन साढ़े पाँच से सात या फिर नन ऑफ दी एबव। ज़्यादातर प्लांट की जो ग्रोथ आपकी देखी जाती है वो हमेशा साढ़े पाँच से सात पीएच मान पर देखी जाती है। किस पर? साढ़े पाँच से सात पीएच मान पर देखी जाती है। आगे देखिएगा, सॉइल टेस्टिंग प्रोवाइड्स, जो आपका सॉइल टेस्टिंग मृदा परीक्षण से प्राप्त होता है, क्या प्राप्त होता है? न्यूट्रिएंट कंटेंट ऑफ सॉइल या फिर additional nutrient required for plants या फिर साइट स्पेसिफिक मैनेजमेंट प्लान या फिर आपका all of the above. Soil testing हमें प्रोवाइड करता है क्या? न्यूट्रिएंट कंटेंट ऑफ सॉइल। तो यहाँ पर जो आपका राइट आंसर होगा वो 69 का ऑल ऑफ दी एबव, ये सभी वो हमें प्रोवाइड करता है, इसलिए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या होगा? Option D is the right answer. क्या होगा? Option D is the right answer. और अगला क्वेश्चन पूछा गया, a well known practice to ensure adequate nitrogen of legume in in lieu of nitrogen is, उसे वेल नोन प्रैक्टिस इंश्योर किसके द्वारा होती है? राइजोबियम, एजोटोबैक्टर, एजोस्पाइरिलम या फिर आपका नन ऑफ दी एबव। तो आपको पता होगा जो आपकी जितनी भी लेग्यूमिनस क्रॉप्स होती हैं उनमें नाइट्रोजन का स्थिरीकरण कौन सा बैक्टीरिया करता है? राइजोबियम बैक्टीरिया करता है। कौन सा बैक्टीरिया? राइजोबियम बैक्टीरिया करता है। अब देखिएगा अगले क्वेश्चन आते हैं जेनेटिक्स एंड प्लांट ब्रीडिंग से। अब जेनेटिक्स और प्लांट ब्रीडिंग के बारे में यदि हम लोग बात करते हैं तो देखिए पहला क्वेश्चन पूछा गया, Mendel's law of segregation is based on fact that genes are located on chromosome and that, यानी कि मेंडल्स लॉ ऑफ सेग्रीगेशन के अनुसार जो बेस्ड है वो किस पर? On the fact that gene are located, gene located होते हैं on the chromosome and that.
कि जीन क्रोमोसोम पर रहते हैं। तो यहाँ पर आपका homologous chromosome pair and segregate, no crossing over takes place between homologous chromosomes, या फिर आपका analogous chromosome pair and segregate, या फिर नन ऑफ दी अबव। तो देखिएगा 71 क्वेश्चन का जो आंसर होगा भाई क्या होगा, ऑप्शन ए, क्योंकि होमोलोगस क्रोमोसोम पेयर्ड में रहते हैं एंड सेग्रीगेट, और वो क्या हो जाते हैं, अलग हो जाते हैं। उनके सेग्रीगेशन के बारे में बताया गया है। जो होमोलोगस क्रोमोसोम होते हैं जो कि पेयर्ड में रहते हैं, वहां पर आपका जो राइट आंसर होगा भाई क्या होगा, option A is the right answer. Law of segregation इसी बात को तो बताता है। आगे देखिएगा अगला क्वेश्चन बताया गया, the condition in which a particular genes occur in three or more allelic forms is called. ये क्या करता है, ऐसी कंडीशन पाई जाती है तो उसे हम लोग क्या कहते हैं, प्लियोट्रॉपी, होमियोस्टेसिस, मल्टीपल अलीलिज्म या फिर आपका लिंकेज। तो ऐसी कंडीशन में से हम लोग क्या कहते हैं, मल्टीपल अलीलिज्म या फिर मल्टीपल अलील कहते हैं। मेनली आपके एक जीन में दो अलील पाए जाते हैं, लेकिन एक जीन में जब बहुत सारे अलील पाए जाते हैं तो उसे हम लोग मल्टीपल अलील कहते हैं। The cytoplasmic inheritance show which type of differences, वो किस प्रकार के डिफरेंसेस को प्रकट करता है या शो करता है, रेसिप्रोकल, क्रिस क्रॉस, क्वांटिटेटिव या फिर आपका ऑल ऑफ दी अबव। तो साइटोप्लाज्मिक इनहेरिटेंस जो होता है ये आपका शो करता है रेसिप्रोकल, रेसिप्रोकल डिफरेंसेस को क्या करता है, शो करता है, रेसिप्रोकल डिफरेंसेस को शो करता है। और देखिएगा Watson and Crick double helical model was proposed based on, किस पर बेस्ड है, Chargaff's chemical analysis of DNA, Wilkins and Franklin X-ray diffraction data A and B और आपका देयर ओन फाइंडिंग। तो यहां पर आपका जो राइट आंसर होगा भाई क्या होगा, राइट आंसर होगा बोथ ए एंड बी। देखिए आपको बात बता दें, डीएनए का जो डबल हेलिक्स मॉडल है 1953 में इसे दिया गया था, 1953 में किसने, वाटसन एंड क्रिक ने दिया था। लेकिन एक आपकी महिला वैज्ञानिक थी जिनका नाम था फ्रैंकलिन, ये आपकी फ्रैंकलिन विल्किंस के यहाँ कार्य करती थी लेबोरेटरी में। इन्होंने ही पहली बार जो डीएनए का डबल हेलिक्स मॉडल है इन्होंने ही खोजा था। किसके द्वारा, एक्सरेज के द्वारा। जब इन्होंने खोजा तो विल्किंस इनके साथी थे वाटसन और क्रिक के। वाटसन एंड क्रिक ने पूरी जानकारी दे दी जा करके किसे, मतलब जो विल्किंस थे इन्होंने पूरी जानकारी दे दी जाकर के वाटसन एंड क्रिक को, पता भी नहीं चला। इन्होंने लो, इन लोगों ने पूरा अपना जो पेपर था वो अपने डबल हेलिक्स डीएनए मॉडल पर छपवा दिया, पब्लिश कर दिया, इसलिए इनका इन लोगों का नाम चलने लगा। तो फिर वाटसन और क्रिक, वाटसन और क्रिक के नाम से ही इसे जाना जाता है। लेकिन मेनली जो काम था वो आपका फ्रैंकलिन ने किया था। कुछ समय बाद एक्सरे की एनर्जी के कारण इनकी जो आंखें थी, आंख संबंधी रोग से इनका क्या हो गया था, कुछ कैंसर वगैरह होने के कारण इनकी मृत्यु हो गई थी। तो right answer option C is the right answer. अगला क्वेश्चन पूछा गया था, pyrimidine base that replace thymine in RNA against DNA is, किससे रिप्लेस करता है भाई, यूरेसिल से रिप्लेस करता है, सीधी सी बात है। तो 75 नंबर क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए आंसर होगा। देखिए पायरिमिडीन और प्यूरिन।
थायमीन जो है वो रिप्लेस करता है यूरेसिल के द्वारा, ठीक है। हाँ, तो आरएनए में आपका थायमीन नहीं पाया जाता है, क्या पाया जाता है? आपका यूरेसिल पाया जाता है। अच्छा, अगला देखिएगा, अगला क्वेश्चन बताया गया था first step of plant breeder breeding is. Plant breeding में जो पहला स्टेप होता है creation of variability, selection, hybridization या फिर आपका मल्टीप्लिकेशन। देखिए मल्टीप्लिकेशन कह सकते हैं कि ला, सेकंड लास्ट आपका प्रोग्राम होता है या सेकंड लास्ट स्टेप होता है। लेकिन यदि आप बात की जाए कि पहला स्टेप होता है क्रिएशन ऑफ वेरिएबिलिटी, हम लोग पहले वेरिएबिलिटी को क्रिएट करते हैं, फिर उसमें हम सिलेक्ट करते हैं, फिर हम लोग क्या करते हैं उनको सिलेक्शन के बाद फिर उनका हाइब्रिडाइजेशन, फिर उनका मल्टीप्लिकेशन, फिर उसके बाद हम लोग क्या कर देते हैं, डिस्ट्रीब्यूशन कर देते हैं। Which of the following is an asexual reproduction, इनमें से असेक्सुअल रिप्रोडक्शन कौन सा होता है? देखिए asexual reproduction, artificial vegetative reproduction, apomixis, natural vegetative reproduction, ये सभी ऑल ऑफ द एबव, इसलिए यहाँ पर right answer option D is the right answer. बिल्कुल तीनों बातें, तीनों ऑप्शन में तीनों बातें एक ही तरीके से लिखी गई हैं। एपोमिक्सिस भी आपका असेक्सुअल होता है, आर्टिफिशियल वेजिटेशन वो भी आपका असेक्सुअल होता है, ठीक है। 78 नंबर क्वेश्चन की बात करते हैं तो the superiority of heterozygous genotype in respect to one or more traits in comparison to corresponding homozygote is known as, उसे हम लोग क्या कहते हैं, हेट्रोबेल्टियोसिस कहते हैं। इन ब्रीडिंग रिलेटिव हेट्रोसिस या फिर आपका इसे हेट्रोसिस कहा जाता है। तो जो आपका इसको, इसे क्या कहा जाता है, हेट्रोसिस कहा जाता है, जब आपके दोनों पेरेंट से अलग, जब आपके दोनों पेरेंट से ज़्यादा हमें यील्ड के यील्ड के क्षेत्र में जब ज़्यादा हमें प्रोडक्शन प्राप्त होता है तो इसका राइट आंसर क्या होगा, heterosis is the right answer. क्या होगा, heterosis is the right answer. A complete flower will always be, जो आपका कंप्लीट फ्लावर होता है वो एक्टिनोमॉर्फिक, बाइसेक्सुअल, जाइगोमॉर्फिक या फिर आपका ऑल ऑफ द अबव. तो देखिए कंप्लीट फ्लावर के बारे में यदि हम लोग बात करते हैं तो वो हमेशा कैसा होता है, बाइसेक्सुअल होता है। उसमें आपके कैलिक्स, करोला, एंड्रोसियम और गाइनोसियम ये चारों पार्ट पाए जाते हैं, उसे हम लोग क्या कहते हैं, कंप्लीट फ्लावर कहते हैं, जो कि कैसा होता है, बाइसेक्सुअल होता है। कैसा होता है, बाइसेक्सुअल होता है। और अगला क्वेश्चन पूछा गया अ साइलेंट म्यूटेशन कॉज, जो आपका साइलेंट म्यूटेशन होता है वो कॉज करता है मिसपेयरिंग को, टॉटोमरिक शिफ्ट को, या फिर आपका फ्रेम शिफ्ट, या फिर नो इफेक्ट। तो जो आपका साइलेंट म्यूटेशन होता है ये शो करता है, किसे शो करता है, नो इफेक्ट। ये किसे कॉज करता है, नो इफेक्ट को कॉज करता है।
है। आगे देखिए अगले क्वेश्चन आते हैं आपके extension education and agricultural extension के। तो एक्सटेंशन एजुकेशन के बारे में यदि हम लोग बात करते हैं तो क्वेश्चन पहला पूछा गया 81, the word extension education was originated in which country. जो आपका वर्ड एक्सटेंशन एजुकेशन है वह किस कंट्री से ओरिजिनेट हुआ है? तो उसका जो ओरिजिन है वह किस कंट्री से हुआ है? वह हुआ है आपका इंग्लैंड से। किससे? इंग्लैंड से आपका ओरिजिनेट हुआ है। और अगला जो आपका पूछा गया क्वेश्चन वह आपका क्या होगा? देखिए अगला क्वेश्चन पूछा गया who is known as the father of university extension. Extension university के फादर को किस नाम से जाना जाता है? जयपॉल लीगन या फिर आपका जेम्स स्टुअर्ट या फिर आपका स्मिथ लीवर या फिर एल डी केल्से। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या होगा? जो आपका राइट आंसर होगा 82 नंबर क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा जेम्स स्टुअर्ट। किसे कहा जाता है? जेम्स स्टुअर्ट को कहा जाता है। और अगला देखिएगा, अगला क्वेश्चन पूछा गया था theory of extension education is based on. जो थ्योरी होती है एक्सटेंशन एजुकेशन की वह किस पर बेस्ड होती है? वह आपकी बेस्ड होती है डेमोक्रेसी, कम्युनिके कम्युनिज्म या फिर आपकी ब्यूरोक्रेसी या फिर आपकी सोशलिज्म पर आधारित होती है। तो ये आपकी आधारित होती है किसकी? डेमोक्रेसी यानी कि प्रजातंत्र पर आधारित होती है। किस पर? जो आपकी प्रजा होती है तो प्रजातंत्र पर आधारित होती है, डेमोक्रेसी पर आधारित होती है। The fundamental objective of extension education, extension education का जो फंडामेंटल ऑब्जेक्टिव होता है वो क्या होता है? इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट ऑफ एग्रीकल्चर या फिर overall development of human being या फिर लाइव स्टॉक डेवलपमेंट या फिर इकोनॉमिक डेवलपमेंट ऑफ नेशन। तो यहाँ पर जो आपका राइट आंसर होगा वह क्या होगा? जो राइट आंसर होगा overall development of human being, human being के सभी समस्याओं का क्या डेवलपमेंट करना, मनुष्य का संपूर्ण विकास करना। क्या करना? मनुष्य का संपूर्ण विकास करना, ये इसका मौलिक उद्देश्य होता है। क्या होता है? मौलिक उद्देश्य होता है। सोशल स्ट्रेटिफिकेशन इज, जो सोशल स्ट्रेटिफिकेशन होता है वह क्या है? Method of dividing the social relationship या फिर analysis of level of village institutions, impact of political institution on society या फिर accounting of economic condition of rural society. ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर होगा 85 नंबर क्वेश्चन का right answer option A, method of dividing the social relationship यानी कि ग्रामीण संस्थाओं के स्तर का विश्लेषण। क्या? ग्रामीण संस्थाओं के स्तर का क्या करना? विश्लेषण करना। The first KVK of India was started at at which place? जो आपका पहला कृषि विज्ञान केंद्र है इंडिया का वह कहाँ पर खोला गया था? पूसा न्यू दिल्ली, पौंडीचेरी, बिलासपुर छत्तीसगढ़ या फिर आपका तिरुवनंतपुरम। तो इसे जो है आपका कहाँ पर खोला गया था? शायद आपको पता होगा, पौंडीचेरी में पहला केवीके बनाया गया। क्या?
क्लियर है? यहाँ पर जो आपका राइट आंसर होगा वह क्या होगा? Pondicherry is the right answer. आगे देखिएगा, community development programme was started on, ये जो आपका कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम है वह कब चलाया गया था? सामुदायिक विकास कार्यक्रम कब प्रारंभ हुआ था? तो ये आपका प्रारंभ हुआ था 87 में। 87 नंबर क्वेश्चन का जो आपका राइट आंसर है वह का क्या है? 2 अक्टूबर 1952। कब? 2 अक्टूबर 1952 में आपका ये सामुदायिक विकास कार्यक्रम है ये चलाया गया। The full form of IAAP, IAAP का पूरा नाम क्या होता है? इंडियन एग्रीकल्चर एडॉप्शन प्रोजेक्ट या फिर इंटीग्रेटेड एग्रीकल्चर एरिया प्रोग्राम या फिर इंटेंसिव एग्रीकल्चर एरिया प्रोग्राम या फिर इंडियन एग्रीकल्चर एरिया प्रोजेक्ट। तो यहाँ पर आपका जो राइट आंसर होगा वह क्या होगा? Option C is the right answer, intensive agriculture area programme. क्या होगा? Intensive agriculture area programme is the right answer. ठीक है, आगे देखिएगा, अगला क्वेश्चन पूछा गया, intensive agriculture district programme was start, ये आपका कब स्टार्ट हुआ था? Intensive agriculture district programme was started, ये आपका कब स्टार्ट किया गया था? ये आपका स्टार्ट किया गया था 1962 1961, 1962 1961 की यदि हम लोग बात करें तो यहाँ पर 62 टू 61 में यहाँ पर आपका क्या हुआ था? Intensive agriculture district programme was started. ठीक है, option D is the right answer. क्या होगा? Option D is the right answer. Lab to land programme was launched by, lab to lab to land यानी कि एल एल पी जिसे हम लोग बोलते हैं, एल एल पी प्रोग्राम जिसे हम लोग बोलते हैं। लैब टू लैंड का मतलब है यदि हमने कुछ किसी भी आ, किसी भी प्रोग्राम को किया, उसे हम लोग लैब से यानी कि फील्ड पर लेकर के आए, वो आपका लैब टू लैंड प्रोग्राम किसानों तक उस बात को पहुंचाएं, ये लॉन्च किया गया था किसके द्वारा? आईसीएआर के द्वारा, Panchayat and rural development department, Indian agriculture research institute यानी कि आईएआरआई के द्वारा, या फिर ministry of agriculture and farmers welfare government of India. तो ये किया गया था किसके द्वारा? 90 क्वेश्चन का जो ए आंसर है यानी कि आईसीएआर के द्वारा किया गया। किसके द्वारा? आईसीएआर के द्वारा किया गया। ठीक है, आगे देखिएगा, अगले क्वेश्चन आपके आते हैं इकोनॉमिक्स से। इकोनॉमिक्स की यदि हम लोग बात करते हैं तो देखिए, growth oriented definition of economics is given by, जो आपकी अर्थ अर्थशास्त्र का विकास केंद्रित परिभाषा दी है वो किस वैज्ञानिक ने दी? अल्फ्रेड मार्शल, एसी पिगो या फिर पॉल सैमुअल्सन या फिर नन ऑफ ये आपकी परिभाषा जो है वो किस वैज्ञानिक ने दी? 91 नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन सी पॉल सैमुअल्सन ने दी। किसने दी? पॉल सैमुअल्सन ने दी। और देखिएगा इसका अगला question, how many division are there in economics. Economics में अर्थशास्त्र के कितने विभाग हैं? टोटल अर्थशास्त्र के, यानी कि उसे कितने भागों में डिवाइड किया गया है, उसके कितने डिवीज़न हैं। यदि इसकी बात की जाए तो उसे पांच भागों में डिवाइड किया गया। कितने भागों में? पांच भागों में, यानी कि option A is the right answer. क्या होगा? Option A is the right answer. और which statement is not correct about law of demand. Law of demand यानी कि जिसे हम लोग कहते हैं मांग का नियम, जो मांग का नियम है उसमें से कौन सा नॉट करेक्ट है स्टेटमेंट लॉ ऑफ डिमांड में? देखिए, it shows the functional relationship between price and quantity demand, और it shows inverse relationship between price and demand, या फिर it is a quantitative statement, या फिर नन ऑफ द अबव। तो देखिएगा जो 93 नंबर क्वेश्चन है इसका राइट आंसर क्या होगा? Option C is the right answer. It is a quantitative, या it is a quantitative statement. और देखिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन पूछा गया, increase in demand is not the result of, क्या मांग में वृद्धि परिणाम नहीं है? क्या वृद्धि परिणाम नहीं है? Change in the in prices of the commodity, change in the income of the consumer, change in the prices of substitute goods, या फिर नन ऑफ द अबव। यहाँ पर जो आपका राइट आंसर होगा भाई क्या होगा? 94 नंबर क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा option A is the right answer. Change in prices यानी कि वस्तु की कीमतों में परिवर्तन का, वस्तु में कीमतों की परिवर्तन का, यानी कि option A is the right answer. क्या होगा? Option A is the right answer. The slope of the demand curve is, slope of the demand curve is positive, negative, zero या फिर नन ऑफ द अबव. कैसा होता है? जो डिमांड कर्व होता है उसका स्लोप कैसा होता है? पॉजिटिव होता है, निगेटिव होता है, या फिर जीरो होता है, या फिर नन ऑफ द अबव होता है। तो यहाँ पर ये कैसा होता है? निगेटिव होता है, यानी कि option B is the right answer. कैसा होगा? Option B is the right answer. और अगले क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं तो returns to scale is related to, जो returns to scale is related to किससे रिलेटेड होती है? Very short period, short period, long period या फिर नन ऑफ द अबव. इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका जो राइट आंसर होगा 96 नंबर क्वेश्चन का option C is the right answer. क्या लॉन्ग पीरियड के लिए क्या होती है? रिटर्न्स होती है। ठीक है, क्लियर है। Which is not a part of farm management, इनमें से कौन सा फार्म मैनेजमेंट का पार्ट नहीं है? क्या नहीं है? फार्म मैनेजमेंट का पार्ट नहीं है। देखिएगा, production of crops, minimum support price, export and import या फिर एग्रीकल्चरल क्रेडिट। तो देखिए एक्सपोर्ट और जो इंपोर्ट होता है, एक्सपोर्ट एंड इंपोर्ट, ये फार्म मैनेजमेंट का पार्ट नहीं होता है। क्या ये फार्म मैनेजमेंट का पार्ट नहीं होता है? यानी कि option C is the right answer. आगे देखिएगा, अगले क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। तो which is not the subject matter of agricultural economics, which is the not the subject matter of the agriculture economics, कृषि अर्थशास्त्र के विषय वस्तु में किसे शामिल नहीं किया जाता है? Horticulture, animal husbandry, prime minister Gram Sadak Yojana या फिर आपका नन ऑफ द एबव। इनमें से किसे इंक्लूड नहीं किया जाता है? तो जो प्राइम मिनिस्टर ग्राम सड़क योजना है इसे यहाँ पर क्या नहीं किया जाता है, इंक्लूड नहीं किया जाता है या इसे यहाँ पर शामिल नहीं किया जाता है। How many agricultural products MSP determined by the agriculture cost and price commission, कितने की रखी जाती है? यानी कि पूछा गया कितने कृषि उत्पादों के न्यूनतम समर्थन मूल्य को निर्धारित कृषि लागत एवं मूल आयोग द्वारा किया जाता है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या होगा? क्वेश्चन नंबर 98, क्वेश्चन नंबर 98 का जो आंसर है वो क्या किया जाता है? Option C is the right answer. कितना? Option C is the right answer. 24, कितनी? 24 एग्रीकल्चर कमोडिटीज का क्या किया जाता है, एमएसपी लागू की जाती है। Which is the driver of increasing agricultural productivity of small and marginal farmers in India. Bharat में लघु एवं सीमांत किसानों के कृषि उत्पादकता में वृद्धि का संचालक कौन सा है? Agricultural research and investment, access to modern inputs, appropriate technology with inno inno innovative marketing system या फिर ऑल ऑफ द अबव. तो यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या होगा? Which of the driver of increasing agricultural productivity of small and marginal farmer. Small and marginal farmer के बारे में आप लोग जानते होंगे। Option D is the right answer. क्या होगा? Option D is the right answer. और अगले क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। अब देखिए यहाँ से आपके स्टार्ट होते हैं हॉर्टिकल्चर के क्वेश्चन के। हॉर्टिकल्चर के कुछ क्वेश्चन यहाँ पर स्टार्ट होते हैं, उनके बारे में हम लोग बात कर लेते हैं। बताया गया the phenomena of bolting occurs in, जो आपकी बोल्टिंग होती है बाइनियल, पेरिनियल, एनुअल या फिर आपके हर्ब, किसमें पाई जाती है? बोल्टिंग की प्रक्रिया होती है किसमें होती है? आपकी बोल्टिंग की प्रक्रिया बाइनियल्स में होती है, जो आपके द्विवर्षीय।
द्विवर्षीय क्रॉप्स होती हैं उसमें बोल्टिंग होती है। मेनली देखिए बोल्टिंग आपकी जो होती है, बोल्टिंग वो आपकी किसमें होती है, बाइनियल्स में होती है, यानी कि जितनी भी द्विवर्षीय क्रॉप्स होती हैं उनमें क्या पाया जाता है, उनमें आपकी बोल्टिंग पाई जाती है। Full slip stage is the indication of maturity in which of the following crop. देखिए जो फुल स्लिप स्टेज होती है ये आपकी किसमें पाई जाती है, जो आपका मस्क मेलन होता है, मस्क मेलन मतलब जो आपका खरबूज होता है उसमें ये फुल स्लिप स्टेज और हाफ स्लिप स्टेज होती है। तो फुल स्लिप स्टेज में हम लोग क्या करते हैं, जब हमें तुरंत तोड़कर वहीं पर खाना होता है तो हम लोग फुल स्लिप स्टेज पर तोड़ते हैं। जब हमें ट्रांसपोर्टेशन के लिए लगभग दो से तीन दिन का ट्रांसपोर्टेशन करवाना होता है तो हम लोग वहाँ पर किसे हाफ स्लिप स्टेज पर तोड़ते हैं। किस पर, हाफ स्लिप स्टेज पर इसे तोड़ा जाता है। ठीक है, तो यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या होगा, musk melon is the right answer. Zino is a variety of, जो आपकी जीनो है वो वैरायटी है किसकी, एस्परगस या फिर आपकी कैरेट या फिर रेडिश या फिर आपकी टर्निप। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या होगा, ये जो आपकी वैरायटी होती है ये जीनो, ये आपकी रेडिश सॉरी कैरेट की वैरायटी होती है। किसकी होती है, कैरेट की वैरायटी मानी जाती है। Bhima Shubhra is a variety of, जो आपकी भीमा शुभ्रा वैरायटी है ये आपकी किसकी वैरायटी होती है, भीमा शुभ्रा जो आपकी वैरायटी है ये अनियन की वैरायटी होती है। किसकी, अनियन की वैरायटी मानी जाती है भीमा शुभ्रा। ठीक है, आगे देखिएगा अगला क्वेश्चन क्या आता है। अगला क्वेश्चन आता है C N S L is extracted from the fruits of. C N S L किसके फलों से निकाला जाता है, ये आपका जो निकाला जाता है किस फ्रूट से, almond, coconut, cashew nut and castor. तो यहाँ पर ये किस फ्रूट्स से निकाला जाता है क्वेश्चन पूछा गया है। 105 का आंसर क्या होगा, कैश्यू नट। कैश्यू नट जिसे हम लोग क्या कहते हैं, काजू कहते हैं, जिसका जो बीज होता है वो हमेशा फल के बाहर लगता है, फल के बाहर लगता है और काजू में सबसे ज़्यादा प्रोटीन पाई जाती है। क्या पाई जाती है, सबसे ज़्यादा प्रोटीन पाई जाती है। क्या, काजू में सबसे ज़्यादा प्रोटीन पाई जाती है ड्राई फ्रूट्स में। ठीक है, हाँ। Pekoe is related to the crop, pekoe किस फसल से संबंधित है, चाय, कॉफ़ी, रबर या फिर आपकी ऑयल पाम। तो यहाँ पर जो आपकी पीको होती है वो किस फसल से संबंधित है, वो आपकी संबंधित होती है टी से। किससे, चाय से संबंधित मानी जाती है। किससे मानी जाती है, चाय से संबंधित मानी जाती है। आगे देखिएगा, Bareja is used for cultivation, बरेजा का उपयोग किसके उत्पादन में होता है? तो जो बरेजा है यहाँ पर टी, बैटल वाइन, बैटल वाइन और बीटल वाइन, या फिर जिसे हम लोग बीटल वाइन जिसे हम लोग पान कहते हैं, अकेसिया कैटिचो, और आपका कॉफ़ी या फिर आपका ब्लैक पेपर। तो यहाँ पर जो आपका राइट आंसर होगा भाई क्या होगा? बीटल वाइन जो आपका पान होता है, ये बरेजा का उपयोग किसके उत्पादन में किया जाता है? तो पान के उत्पादन में किया जाता है। किसके? पान के उत्पादन में किया जाता है। Rose supreme is the variety of, जो आपकी रोज सुप्रीम वैरायटी होती है ये किसकी वैरायटी होती है? रोज सुप्रीम जो आपकी वैरायटी है ये किसकी वैरायटी होती है? ग्लैडियोलस आप लोग जानते होंगे, जिसे हम लोग क्वीन ऑफ फ्लावर्स के नाम से भी जानते हैं। किसके नाम से? क्वीन ऑफ फ्लावर्स के नाम से भी जानते हैं। ये आपका क्या होता है? Option A is the right answer, gladiolus, जिसके सबसे ज़्यादा हम लोग क्या देते हैं, जो आपके बुके होते हैं वो सबसे ज़्यादा ग्लेडियोलस के ही बनाए जाते हैं। डेंड्रोबियम की यदि हम लोग, डेंड्रोबियम इज यूजफुल फॉर, जो डेंड्रो डेंड्रोबियम होता है वो यूजफुल होता है किसके लिए? Cut flower, garland, loose flower या फिर आपका आई के बना। ये आपका किससे होता है? यहाँ पर जो आपका राइट आंसर होगा 109 नंबर क्वेश्चन का, ये होता है आपका कट फ्लावर, यानी कि option A is the right answer. क्या होगा? Option A is the right answer. अगला क्वेश्चन आता है, छतरी इज पॉपुलर वैरायटी ऑफ, किस फल की छतरी जो पॉपुलर वैरायटी होती है वो आपकी किसकी मानी जाती है? बेर, बेल, सपोटा या फिर आपका लीची। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या होगा? Option C is the right answer. क्या होगा? ऑप्शन सी यानी कि sapota is the right answer. क्या होगा? Sapota is the right answer. Which of the following statements is correct? यहाँ पर कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है? Training provides strong framework, pruning is done to encourage vegetative growth, wide wide crotch angle is desired in training, या फिर आपका pruning is required to obtain regular bearing. यहाँ पर आपके कौन कौन से ऑप्शन बिल्कुल क्लियर हैं। यहाँ पर आपके ऑप्शन दिए गए one two three and four, one three four and five, one two three and five या फिर टू थ्री फोर एंड फाइव। यहाँ पर आपके राइट आंसर बताए गए हैं। तो इसका जो राइट आंसर होगा क्वेश्चन नंबर 111, इसका जो राइट आंसर होगा option B is the right answer. क्या होगा? Option B is the right answer. और अगला क्वेश्चन देखिए, the relation between percentage percent and PPM, between percent and PPM मतलब part per million during preparation of plant growth regulator is, इसे क्या कहा जाता है? ऑप्शन दिए गए one percent is equal to Hundred P P M, one percent is equal to यानी कि थाउजेंड पी पी एम, या फिर आपका दस हज़ार पी पी एम, या फिर आपका एक लाख पी पी एम। तो इसका जो राइट आंसर होगा option C is the right answer. क्या होगा? Option C is the right answer. P P M की बात की गई है। आगे देखिए अगला क्वेश्चन पूछा गया, which are the true example of formal garden. जो फॉर्मल गार्डन है उसका ट्रू एग्जाम्पल क्या है? ट्रू एग्जाम्पल के बारे में पूछा गया है। तो इसका जो ट्रू एग्जाम्पल है Rashtrapati Bhavan garden, Shimla Bagh Lahore and Taj Mahal garden Agra. ठीक है, ये इसका क्या होता है? ये इसका सही एग्जाम्पल होता है। Top working in old plants is done. यहाँ पर जो आपके ओल्ड प्लांट होते हैं टॉप वर्किंग किसमें की जाती है? टॉप वर्किंग आपकी किसमें की जाती है? To transfer the tree, to train the tree, to rejuvenate the tree, या फिर आपका ऑल ऑफ दी एबव. इसका जो राइट आंसर होगा to rejuvenate the tree. Rejuvenation का मतलब होता है पुराने पुराने जो आपके पेड़ होते हैं उनको फिर से क्या हरा भरा करना, जीर्णोद्धार करना, हिंदी में कहा जाता है जीर्णोद्धार करना। ये आपका क्या होता है? ये आपका option C is the right answer. Multi tier farming is practised in which state? जो आपकी मल्टी टीयर फार्मिंग होती है वो कहाँ पर प्रैक्टिस की जाती है? तो ये आपकी की जाती है कहाँ पर? केरला में प्रैक्टिस की जाती है, यानी कि option A is the right answer. क्या होगा? Option A is the right answer. और अगला क्वेश्चन देखिए क्या पूछा गया, the calculate cropping intensity of the farm having ten hectare acreage with following detail. देखिए फॉलोइंग डिटेल्स यहाँ पर दी गई है। आपके पास जो टोटल एरिया है वो आपका टेन हेक्टेयर है। खरीफ रबी जायद टोटल आपने कि, कितना किया है टेन, यानी कि दस आठ अठारह और छः चौबीस, चौबीस चौबीस में हम लोग क्या करेंगे, टोटल क्रॉपिंग इंटेंसिटी यदि हम लोग निकालते हैं तो total crop area upon net cultivated area से भाग दे देते हैं। तो 24 अपॉन यहाँ पर हम लोग भाग देंगे कितने, 10 से, तो यहाँ पर आएगा 2.5 इंटू यहाँ पर 100 किया जाता है, तो ये आपका कितना आ गया 240 परसेंट इसकी क्या आ गई, क्रॉपिंग इंटेंसिटी आ गई, यानी कि आपका option C is the right answer. क्या होगा? Option C is the right answer. और अगला क्वेश्चन पूछा गया, breeder seed is the progeny of, जो आपका ब्रीडर सीड होता है वो प्रोजनी होती है किसकी? न्यूक्लियस सीड की प्रोजनी मानी जाती है। किसकी? न्यूक्लियस सीड की प्रोजनी मानी जाती है। कौन? ब्रीडर सीड। और ब्रीडर की फिर फाउंडेशन, फाउंडेशन के बाद आपका सर्टिफाइड, फिर आपका रजिस्टर्ड सीड आता है। क्लियर है। स्टेनोस्पर्मोकार्पी रिफर्स टू, जो आपकी स्टेनोस्पर्मोकार्पी होती है वो उसका मतलब क्या होता है? Formation of seed without fertilization. ये आपकी एपो एपोमिक्सिस कहलाती है, formation of papery seed, abortion of embryo या फिर आपका एम्ब्रियो रेस्क्यू। तो आपको जो स्टेनोस्पर्मोकार्पी होती है वो किसके अंतर्गत आती है? वो आती है एबॉर्शन ऑफ एम्ब्रियो, यानी कि जब एम्ब्रियो एबॉर्ट कर जाता है, क्या कर जाता है? एम्ब्रियो एबॉर्ट कर जाता है, तो वहां पर आपका क्या होता है? वहां पर आपका स्टेनोस्पर्मोकार्पी कहलाता है। एलिफेंट फुटयाम इज आ, जो आपका एलिफेंट फुटयाम होता है उसे हम लोग किसके नाम से जानते हैं? राइजोम, कॉर्म, बल्ब या फिर सकर। देखिए जो कॉर्म होता है जिसे हम लोग घनकंद के नाम से जानते हैं, वही आपका एलिफेंट फुटयाम होता है। उसका जो आकार होता है वो हाथी के पैर के आकार का होता है, जो इसका आकार होता है, इसीलिए इसे हम लोग एलिफेंट फुट याम के नाम से जानते हैं। किसके नाम से जानते हैं? एलिफेंट फुट याम के नाम से जानते हैं। मिस्ट चैम्बर इज यूज्ड, जो आपका मिस्ट चैम्बर होता है धूमका कक्ष का उपयोग किया जाता है for seed production, to induce flowering, for propagation, all of the above. किसके लिए इसका प्रयोग किया जाता है? Option C is the right answer. किसके लिए? Option C is the right answer. और अगला क्वेश्चन पूछा गया, when something in the landscape is repeated with a standard interval it is called. जब क्या होता है भूदृश्य में जब किसी वस्तु का निरंतर मानव अंतराल पर मानक अंतराल पर पुनरावृत्ति हो तो यह कहलाता है क्या? बैलेंस, फोकलाइजेशन, प्रोपोर्शन या फिर आपका रिदम एंड लाइन। इसे हम लोग क्या कहते हैं? 101 नंबर का क्वेश्चन, रिदम एंड लाइन यानी कि ताल एवं पंक्ति कहा जाता है। क्या कहा जाता है? ताल एवं पंक्ति कहा जाता है। क्लियर है? आगे देखिएगा, अगला क्वेश्चन बताया गया, the relation of size of the all features in landscape is. Landscape is the relationship of size of all the feature in landscape is. भूदृश्य में सभी कृतियों के आकार में संबंध के संदर्भ संदर्भ संबंध को संदर्भित करता है। Principle of balance, principle of proportion, principle of focalization, principle of rhythm and line. यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या होगा? क्वेश्चन नंबर 122 का principle of proportion is the right answer. क्या होगा? Principle of proportion of the is the right answer. और अगला question, wind break are planted in which direction. जो हमेशा विंड ब्रेक लगाए जाते हैं, वायु अवरोधक पट्टियां लगाई जाती हैं, वो किस डायरेक्शन में लगाई जाती हैं? वो हमेशा किस डायरेक्शन में लगाई जाती हैं? North and north west direction में लगाई जाती हैं, ताकि हमेशा जो हवा चलती है वो नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन में ही चलती है। इसलिए इसी प्रकार से उसी तरफ से हवा आती है तो उसको रोकने के लिए नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन में विंड ब्रेक को लगाया जाता है। Which planting system accommodates maximum plants, जो आपके सबसे ज़्यादा प्लांट लगते हैं किस प्लांटिंग सिस्टम में लगते हैं? रेक्टेंगुलर सिस्टम, ट्राइंगुलर सिस्टम या फिर क्विंकक्स या फिर आपका हेक्सागोनल सिस्टम। तो देखिएगा इसका राइट आंसर क्या होगा, किसमें सबसे ज़्यादा लगते हैं? क्विंकक्स कह सकते हैं जिसे हम लोग क्विंकक्स सिस्टम में सबसे ज़्यादा प्लांट लगते हैं। आपने शायद पढ़ा होगा, पंचकोणीय सिस्टम शायद आपने पढ़ा होगा। Which irrigation system has maximum water use efficiency, किस इरिगेशन सिस्टम की सबसे ज़्यादा वाटर यूज एफिशिएंसी होती है? आपको पता होगा ड्रिप इरिगेशन की सबसे ज़्यादा वाटर यूज एफिशिएंसी होती है। वाटर यूज एफिशिएंसी सबसे ज़्यादा ड्रिप इरिगेशन की होती है। इजराइल से विकसित की गई थी। Which soil requires frequent irrigation, इनमें से कौन सी आपकी सॉइल को फ्रिक्वेंट इरिगेशन की आवश्यकता होती है? Black cotton soil, clay soil, clay loam soil या फिर आपकी सैंडी लोम सॉइल। तो यह जो है आपका गुण किस सॉइल में पाया जाता है? ये आवश्यकता होती है सैंडी लोम सॉइल को। किसे? सैंडी लोम सॉइल को फ्रिक्वेंट इरिगेशन की आवश्यकता होती है। Scheduling of irrigation depends on, जो आपका शेड्यूलिंग सिंचाई का निर्धारण निर्धारण निर्भर करता है सॉइल मॉइस्चर पर, इवेपोट्रांसपीरेशन पर या फिर प्लांट ग्रोथ स्टेज या फिर ऑल ऑफ द अबव। तो यहाँ पर जो इरिगेशन डिपेंड होती है किसके शेड्यूल पर डिपेंड होती है वो यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया है। इसका राइट आंसर क्या होगा? All of the above is the right answer. क्या होगा? ऑल ऑफ द, बिल्कुल क्लियर, यहाँ पर सभी लोग बिल्कुल क्लियर बता रहे हैं। Bulb onion proportional drip irrigation बिल्कुल क्लियर है। यहाँ पर जो आपका राइट आंसर होगा वह क्या होगा? All of the above is the right answer. Calculate water requirement of a plant using following details. यहाँ पर जो आपका कैलकुलेट किया जाता है water requirement of a plant using following details, pan evaporation six millimetre, row to row spacing ten metre, plant to plant spacing 10 metre, crop factor 0.6, pan factor 0.7, weighted area 0.2। तो यहाँ पर आपका जो राइट आंसर होगा वह क्या होगा? क्वेश्चन नंबर 128 का जो राइट आंसर होगा 50.4 लीटर पर डे। कितना होगा? 50.4 litre per day. Meadow orcharding refers to, जो आपका मीडो बगीचा से तात्पर्य होता है planting tree at normal spacing, planting tree as ultra low spacing, planting tree at lower spacing, planting tree at wider. यहाँ पर जो आपका राइट आंसर होगा वह क्या होगा? वह आपका राइट आंसर होगा option B is the right answer. क्या होगा? Option B is the right answer. और अगला क्वेश्चन पूछा गया, Percentage plant are kept as pollinators in the orchard. उद्यानों में परागण पौधों की संख्या का, परागण पौधों की संख्या का प्रतिशत रखा जाता है। कितना परसेंटेज रखा जाता है पॉलिनेटर प्लांट का, किसमें, बगीचे में, तो वह रखा जाता है टोटल 10%। किसके, 10% पॉलिनेटर प्लांट का क्या रखा जाता है यहाँ पर परसेंटेज रखा जाता है किसमें, बगीचे में। अब देखिएगा आपके बायोटेक्नोलॉजी से कुछ क्वेश्चन आते हैं, उनके बारे में बात कर लेते हैं। व्हेन डीएनए रेप्लिकेशन स्टार्ट, आपका जो डीएनए रेप्लिकेशन होता है वो कब स्टार्ट करता है? The phospho phosphodiester bond between the adjacent nucleotide break, the bond between the nitrogen nitrogen base and deoxyribose sugar break. The देखिए डीएनए रेप्लिकेशन का मतलब क्या होता है, डीएनए जब अपने आप को स्वयं दोबारा से बनाता है तो वह डीएनए रेप्लिकेशन कहलाता है। यहाँ पर आपका जो राइट आंसर होगा 131 नंबर क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा the hydrogen bonds between the nucleotide of two strands break, वह आपका क्या कहलाता है, वह आपका डीएनए रेप्लिकेशन तब होता है। Sex determination in plant was intensively investigated in Pisum sativum, Phaseolus vulgaris, Melandrium या फिर आपका अरेबिडोप्सिस थैलियाना। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या होगा, 132 नंबर क्वेश्चन का जो राइट आंसर है option C is the right answer. ठीक है, यहाँ पर सेक्स डिटर्मिनेशन को क्या किया गया था, एक्सटेंसिवली इन्वेस्टिगेट किया गया था। अगला क्वेश्चन आता है, a mutation originate during meiosis while a mutation originate during mitosis. बताया गया germinal somatic, germinal spontaneous, somatic germinal या फिर आपका स्पॉन्टेनियस या पॉइंट। तो यहाँ पर आपका जो राइट आंसर होगा क्या होगा, a germinal mutation originate during meiosis while जबकि somatic mutation originate during mitosis. है, क्लियर है, इतनी बात क्लियर है। आगे देखिएगा, आगे देखिए अगला क्वेश्चन पूछा गया, how many ATP molecules can be, जो एटीपी मॉलिक्यूल्स होते हैं can be derived from each molecule of acetyl coenzyme that enter the Krebs cycle. तो यहाँ पर आपका राइट 6, 12, 18 और आपका 38, इसका राइट आंसर क्या होगा, 134 क्वेश्चन नंबर का right answer option B is the right answer. Total आपके कितने एटीपी मॉलिक्यूल्स का यहाँ पर फॉर्मेशन होता है, डिराइव्ड होते हैं क्रेब्स साइकिल से, 12 एटीपी हमें प्राप्त होते हैं। कितने, 12 एटीपी प्राप्त होते हैं। A person with phenyl keto ketonuria can not convert, जो आपकी फिनाइल कीटोन यूरिया होती है कैन नॉट कन्वर्ट, कन्वर्ट नहीं होती है phenyl L phenyl alanine to tyrosine, phenyl alanine to isoleucine, phenol to ketone, phenyl alanine to lysine. यहाँ पर जो आपका राइट आंसर होगा वह क्या होगा, option A is the right answer, phenyl alanine to tyrosine. क्या होगा, phenyl alanine to tyrosine. Which of the Following factor cofactor is the is correctly matched with the vitamins is derived from, जो आपकी विटामिन्स होती है वो डिराइव्ड होती है N A D H vitamin B two, F A D H vitamin B three, pyridoxal phosphate vitamin B one या फिर टी पी पी विटामिन बी। यहाँ पर आपका जो पूछा गया cofactor is correctly matched, correctly matched इनमें से कौन सा विटामिन से को फैक्टर उसका जो कि ड्राइव होता है वो उसका जो राइट आंसर होगा क्वेश्चन नंबर 136 TPP vitamin B। क्या होता है को फैक्टर इसका? टीपीपी इसका को फैक्टर होता है जो कि ड्राइव्ड होता है किससे? विटामिन आपकी ड्राइव्ड होती है, ठीक है। Which of the following enzyme is not proteinaceous in nature, इनमें से कौन सा एंजाइम है जो कि प्रोटीनिशियस नेचर में नहीं होता? यूरिएज, पेप्टाइड, राइबो राइबोजाइम या फिर आपका फॉस्फेटेज। तो 137 का जो आपका राइट आंसर है वो क्या है? Ribozyme is the right answer. क्या है? Ribozyme is the right answer. अगला क्वेश्चन देखिए क्या पूछा गया, you begin to study a novel plant. क्या जो नोवेल प्लांट है species and discover that this diploid plant has 16 chromosomes, how many linkage group would you expect to find. यहाँ पर जो आपका राइट आंसर होगा वह क्या, ए, आप एक नवीन पादप प्रजाति का अध्ययन शुरू करते हैं और पता चलता है कि इस डाई पौधे में 16, इस डिप्लॉयड पौधे में 16 गुणसूत्र हैं, आप कितने लिंकेज का पाया जाना प्रत्याशित करते हैं। तो यदि यह डिप्लॉयड प्लांट है, 16 क्रोमोसोम है, तो उसमें कितने लिंकेज ग्रुप है, ये क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है। तो क्वेश्चन नंबर 138 का जो राइट आंसर है ऑप्शन बी, यानी कि 8 इसमें लिंकेज ग्रुप पाए जाएंगे। संभावित हैं कितने? 8 linkage group. A molecular marker which is amplified by PCR, PCR यानी कि polymerase chain reaction, and is polymorphic by length is n। वह क्या होता है? ऐसा मॉलिक्यूलर मार्कर जो कि एम्पलीफाइड होता है पीसीआर के द्वारा, RFLP, VNTR, AFLP या फिर आपका SNP, single nucleotide polymorphism इसे कहा जाता। इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर AFLP। क्या होगा? AFLP is the right answer, ठीक है। आगे देखिएगा, sequencing of genome other than humans is potentially valuable because, वो आपका क्या होता है? आपके ऑप्शंस दिए गए हैं, इसका राइट आंसर क्या होगा? Option C is the right answer. Genes may have a similar function in other species giving us a people place to start with functional analysis of similar gene. तो यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या होगा? Option C is the right answer. क्या होगा? Option C is the right answer. Agriculture engineering के कुछ क्वेश्चन आते हैं, उनके बारे में बात कर लेते हैं। The pump used in the wind mill may be, जो आपका पंप होता है वो यानी कि पवन चक्की में उपयोग किए जाने वाला पंप हो सकता है रेसिप्रोकेटिंग टाइप, रोटर टाइप या फिर डाया डायाफ्राम टाइप या फिर आपका ऑल ऑफ द अबव.
तो यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या होगा? ऑल ऑफ द एबव, सभी प्रकार के पंप का प्रयोग यहाँ पर किया जाता है। The RPM of standards PTO मतलब पावर टेक ऑफ, पीटीओ का पूरा नाम होता है power take off equipped in tractor is. तो कितने आपके यहाँ पर ट्रैक्टर में लगे मानक पीटीओ का चक्र प्रति मिनट आरपीएम या तो होता है, कितना होता है? 142 नंबर क्वेश्चन का जो आपका राइट आंसर होगा आइदर 540 और 1000 तक यहाँ पर उसमें क्या आरपीएम हो सकते हैं, यानी कि राउंड पर मिनट्स हो सकते हैं। The testing process in which the testing process in which the uniform application of desired seed rate ensured before operation of seed drill is specifically called. पूछा गया सीड ड्रिल के परिचालन से पहले वांछित बीज दर की एकसार उपयोग को सुनिश्चित करने हेतु परीक्षण प्रक्रिया कहलाती है। Testing of seed drill, calibration of seed drill, adjustment of seed drill या फिर नन ऑफ द एबव। इसे क्या कहा जाता है? 143 number question, calibration of seed drill कहा जाता है। क्या कहा जाता है? कैलिब्रेशन ऑफ सीड ड्रिल कहा जाता है। और अगला क्वेश्चन पूछा गया the time of required for the run off water to flow from the most remote point of the watershed area to the outlet is called. उसे हम लोग क्या कहते हैं? वाटरशेड क्षेत्र से सबसे दूर बिंदु से आउटलेट बहाव रन ऑफ जल को बहने में लगा समय कहलाता है। वह क्या कहलाता है? Time of drainage, time of concentration, time of precipitation, time of saturation. इसे क्या कहा जाता है? टाइम ऑफ कंसंट्रेशन कहा जाता है। क्या कहा जाता है? टाइम ऑफ कंसंट्रेशन कहा जाता है। और अगला आता है आपका the most important form of soil water for plant growth is. Most important form of soil water for plant growth is. वह आपका जो प्लांट ग्रोथ के लिए जो मोस्ट इंपॉर्टेंट फॉर्म होता है वो कौन सा आपका कैपिलरी वाटर होता है। कौन सा होता है? कैपिलरी वाटर होता है। कौन सा होता है? कैपिलरी वाटर होता है। और अगला क्वेश्चन पूछा गया the design of diversion ditches for gully control is based on the return period of. उसे हम लोग क्या कहते हैं? 146 नंबर क्वेश्चन, 5 से 10 साल का उसका क्या होता है? पीरियड होता है। कितना होता है? 5 से 10 साल का पीरियड होता है। और अगला क्वेश्चन आता है the purpose of cut off walls in drop structure is to support gully wall, spill the flow safely, dissipate kinetic energy of flow या फिर प्रोवाइड स्ट्रेंथ अगेंस्ट स्लाइडिंग। उसे हम लोग क्या कहते हैं? 147 number question, option D is the right answer. क्या होगा? Option D is the right answer. Initiation of soil movement in wind erosion take place under. Initiation of soil movement in wind, wind में इरोजन, विंड इरोजन में take place under suspension, saltation and surface creep या फिर आपका बेड लोड मूवमेंट।
वह आपका कौन सा होता है? बोथ ए एंड बी। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? Suspension is the right answer. क्या होगा? Suspension is the right answer. यानी कि सस्पेंशन का मतलब होता है जो मतलब किसी दूसरे व्यक्ति के द्वारा चप्पल अप्पल में किसी प्रकार से फंस करके वह चला जाता है, सस्पेंशन आता है। विंड इरोजन होता है, ये आपका एक प्रकार का था। Comparison ratio of a carburettor engine varies between, जो आपका कंप्रेशन रेशियो होता है कार्बोरेटर इंजन का वह कितना होता है? 149 number question, option B is the right answer. क्या होगा? Option B is the right answer. और यदि बात करते हैं डीजल इंजन की थर्मल एफिशिएंसी के बारे में, तो जो आपका डीजल इंजन का थर्मल एफिशिएंसी होती है वो आपकी कितनी होती है? वो होती है आपकी 32 से 38% होती है। कितनी होती है? 32 से 38% होती है। और जो पेट्रोल इंजन होता है उसकी थर्मल एफिशिएंसी कितनी होती है? 25 से 32 या फिर 30% कह सकते हैं। क्लियर है? यहाँ पर आपके 150 के 150 क्वेश्चन यहाँ पर आपके कंप्लीट होते हैं। आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। यदि आप लोग प्रिपरेशन कर रहे हैं CG Vyapam agriculture extension officer officer की, तो आप सभी के लिए हमारा प्लेटफॉर्म agriculture & GK लेकर के आया है एक बहुत ही शानदार कोर्स, जिस कोर्स में आप सभी को मिलने वाले हैं 200 plus video lectures, online study material और आपके एग्जाम के पैटर्न के आधार पर, आपके syllabus के आधार पर यहाँ यहाँ पर आपको स्टडी मटेरियल प्रोवाइड कराया जाएगा और साथ ही साथ आपको 20 प्लस टेस्ट सीरीज भी प्रोवाइड कराई जाएंगी। प्रीवियस ईयर के पेपर विथ सॉल्यूशन प्रोवाइड कराए जाएंगे और आपको गाइडेंस दिया जाएगा। डाउट सेशन भी, आपके कोई भी डाउट होता है तो उसको डिस्कस किया जाएगा। तो इसकी जो फीस है वो मात्र नौ सौ निन्यानवे रुपीस रखी गई है। यदि आप भी अपने सिलेक्शन को इंश्योर करना चाहते हैं, इस पेपर को क्रैक करना चाहते हैं, तो अभी परचेज कीजिए। परचेज करने की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहां से आप लोग इसे परचेज कर सकते हैं। और जो हमारा official application agriculture and GK है, वहां पर जाकर के भी आप लोग इसे परचेस कर सकते हैं और जो ऑफिशियल वेबसाइट agriculture GK dot in पर जाकर के इसे लॉगिन भी कर सकते हैं। इससे रिलेटेड कोई भी आपकी क्वेरी होती है तो आप हमसे दिए गए हेल्पलाइन नंबर पर हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। है? तो यदि अभी तक आप सभी लोग बने रहे, आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। अभी तक आपने हमारे official YouTube channel agriculture and GK को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करना ना भूलें, ताकि यहाँ से आने वाली प्रत्येक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले। आगे मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।